जय हिंद सभी को मेरी तरफ से। उम्मीद करता हूं आप सब बेहतर होंगे, मस्त होंगे। और चाल, दूरी और समय यानी कि Speed Distance Time के इस सेकंड वीडियो में सबका स्वागत है। इसके पहले जो वीडियो मैं कंप्लीट करवा चुका हूं उसमें बेसिक से मैं इस वीडियो को भी शुरू करूंगा, क्योंकि ये चैप्टर बहुत कंफ्यूजिंग है दो तीन वजहों से। Speed Distance Time टेक्निकल चीजें हैं, नंबर दो यूनिट्स का बहुत बड़ा इश्यू बनता है। तो मैं रिवीजन करवा रहा हूं, यदि आप इस वीडियो को सतत देखते हुए आ रहे हैं पिछले वीडियो से तो फिर आप इसको स्किप कर सकते हो। चलिए जल्दी से हम पहले एक बेसिक रिवीजन ले लेते हैं, फिर आगे के टॉपिक्स को कवर करेंगे। तो भाई हमने कंप्लीट करना है Speed, Distance और time को। ये मैं पिछला ही आपको रिवाइज करवा रहा हूं। अब यहाँ पर मैंने आपको ये बताया था कि यहाँ एक रिलेशन देख सकते हो पिछले वीडियो से कि मैंने एक रिलेशन बताया था कि चाल समय के व्युत्क्रमानुपाती होती है, यानी कि speed is inversely proportional to time. चाल को बढ़ाओगे तो समय कम लगेगा, और यदि अपनी चलने के तरीके यानी कि चाल को धीमा करोगे तो उतनी ही दूरी तय करने में समय ज्यादा लगेगा। इसके बाद में Speed में मैंने इंग्लिश में लिख के बताया था कि speed is inversely proportional to time. इसी को यहां पर देख सकते हो, जो जो मैं हाईलाइटेड करता जा रहा हूं देखते चले जाना कि speed is inversely proportional to time, S for speed, T for time. अब यहां पर मैंने प्रोपोर्शनल चिन्ह को हटा करके इस इक्वेशन में आप देख सकते हो कि डी आ चुका है। ये डी कहां से आया है? मैंने आपको बताया था कि दो कंडीशन में Distance कांस्टेंट रहेगा। इस प्रकार से हमें पहली बार फॉर्मूला मिलता है S is equals to D by T. ये सब पिछले वीडियो का है, इसलिए मैं थोड़ा तेजी से लेके चल रहा हूं। Speed equals to distance upon time. अब इसके बाद में मैंने आपको नेक्स्ट जो चीज बताई थी वो ये बताई थी कि इस चैप्टर में यूनिट का बहुत बड़ा खेल है। तो अब हम बढ़ेंगे आगे। क्या कहा मैंने, ये देखो ये equation speed equals to distance upon time. यहां पर मैंने आपको दो मात्रक बताए थे। पहला ये देखो हाईलाइट करता जा रहा हूं, बड़ा मात्रक, और ये रहा छोटा मात्रक। पहला जो बड़ा मात्रक है वो हम समझते हैं, तो यहां पर Speed Distance का जो बड़ा मात्रक है वो किलोमीटर और time का बड़ा मात्रक आवर्स। तो इस प्रकार से Speed का बड़ा मात्रक हो गया किलोमीटर पर आवर। नंबर दो, छोटे मात्रक की यदि हम बात करें तो Distance का छोटा मात्रक मीटर है और छोटा मात्रक time का सेकंड है, मिनट इसमें काउंट नहीं होता, इसीलिए मीटर पर सेकंड जो हो जाएगा वो हो जाएगा छोटा मात्रक किसका, Speed का। इसके बाद मैंने आपको कहा था कि हम कन्वर्जन देखेंगे किलोमीटर पर आवर से मीटर पर सेकेंड में कैसे कन्वर्ट करना है हमें चीजों को। तो यहां पर मैंने आपको ये समझाया था कि यहां पर देखो वन किलोमीटर वन थाउजेंड मीटर के बराबर होता है, वन आवर एक घंटा छत्तीस सौ सेकेंड के बराबर होता है। जब मैं इसे काटता हूं दो जीरो से दो जीरो नीचे ऊपर से कैंसिल हो गए, टू, टू से फाइव टाइम्स और नीचे टू से थर्टी सिक्स यानी कि छत्तीस, दो से अठारह बार कटेगा, दो से ऊपर वाला दस पांच बार। इस प्रकार से एक किलोमीटर प्रति घंटा बराबर हो जाएगा पांच बटा अठारह मीटर प्रति सेकेंड। तो ये याद रखना, वन किलोमीटर पर आवर पांच बटा अठारह मीटर पर सेकेंड के बराबर होता है। अब मैंने आपसे कहा था कि आपको कंफ्यूजन होगा यहाँ पर, और किस प्रकार का कंफ्यूजन कि सर हमें एग्जाम में पांच और अठारह तो याद रहता है, लेकिन दिक्कत ये होती है कि हम इसको कंप्लीटली भूल जाते हैं कि पांच ऊपर आएगा या अठारह ऊपर आएगा। तो मैंने आपको एक बहुत शानदार तरीके से इसे बताया था कि बड़े से छोटे और छोटे से बड़े में जाने के लिए क्या करना है। तो मैंने आपको ये बताया था कि देखो ये बड़े मात्रक से छोटा में जाना है, यदि कन्वर्ट करना है तो पांच ऊपर आएगा। क्यों? क्योंकि आप बड़े से छोटे के घर जा रहे हो तो छोटा नंबर ऊपर आएगा, ऐसा समझना है। नंबर दो कि यहां पर छोटे से बड़े के यहां जाओगे तो आप ध्यान दोगे यहां पर कि ए ये जो बड़ा मात्रक है उसमें बड़ी राशि ऊपर आ रही है। इस प्रकार से मैंने आपको दो एग्जाम्पल से समझाया था, जल्दी जल्दी मैं ये इसलिए समझा रहा हूं, पिछले वीडियो में मैं अच्छे से समझा चुका था, बस हमको एक रिदम मिल जाए। मैंने आपको कहा था कि बहत्तर किलोमीटर पर आवर को आपको बदलना है मीटर पर सेकेंड में, तो क्योंकि ये किलोमीटर पर आवर बड़ा मात्रक है इसीलिए इसमें जो मल्टीप्लाई होगा उसमें छोटा नंबर ऊपर आएगा फाइव और बड़ा नंबर नीचे आएगा एटीन। तो ये सेवेंटी टू को पांच बटा अठारह से गुणा करोगे तो आंसर आएगा बीस मीटर पर सेकेंड। दूसरा एग्जाम्पल मैंने आपको छोटे मात्रक से बड़े मात्रक का बताया था, जिसमें मैंने आपसे कहा था कि यदि आपको बीस मीटर पर सेकेंड यानी छोटे मात्रक को बड़े मात्रक में बदलना है तो आप इस ट्वेंटी में अठारह ऊपर लोगे और पांच नीचे लोगे। तो कब बड़ा राशि ऊपर लेना है कब छोटा राशि, ये मैंने आपको ट्रिक बता दिया था। फिर से समझ लो, बड़े मात्रक से छोटे मात्रक के लिए क्या करोगे, बड़े से छोटे के यहां जाओगे तो छोटा नंबर ऊपर आएगा, छोटे से बड़े के यहां पर जाओगे तो बड़ा नंबर ऊपर आएगा। बस इतना ध्यान देना है। तो ये हमने फाइनलाइज, मैंने आपको ये सब चीजें एग्जाम्पल के थ्रू करके बता दी थी, इसको मैं ज्यादा नहीं खींचूंगा। अब मैंने एक और चीज आपको बताई थी जो सेकंड पेज पर होना चाहिए यहाँ पर, कि आप किसी भी नंबर को कैसे देखेंगे, तो उसके मात्रक से देखेंगे। याद रखना इस चैप्टर में मात्रक यानी यूनिट्स का बहुत बड़ा खेल है। कोई भी नंबर हो उसके आगे का जो मात्रक है उससे आप डिफाइन कर पाओगे कि ये नंबर क्या है, ये स्पीड है, ये डिस्टेंस है या time है। फिर मैंने आपको विजुअलाइज तरीके से याद करना बताया था कि यहां पर आपको ये देखना है कि साइड में हमेशा स्पीड आएगी, ऊपर हमेशा डिस्टेंस आएगी और नीचे हमेशा time आएगा। इस तरीके से मैंने आपको ये विजुअलाइज तरीके से बताया था। देखो चाल कहाँ आ रही है, स्पीड कहाँ आ रही है, बाजू में। ऊपर क्या आ रहा है, ऊपर आ रहा है दूरी डिस्टेंस, और नीचे क्या आ रहा है, नीचे आ रहा है समय। तो आप विजुअलाइज कर लोगे कि कौन सा नंबर कहाँ आ रहा है, तो उस नंबर के रेफरेंस में, यानी कि यदि उस नंबर के आगे किलोमीटर पर आर लिखा है तो आप बाजू में उसको लिखोगे। यदि किसी नंबर के आगे सिर्फ किलोमीटर आ रहा है तो आप उसे ऊपर लिखोगे। यदि किसी नंबर के बाजू में सिर्फ आवर्स यानी घंटा या सेकंड आ रहा है तो आप उसको नीचे रखोगे। इस तरीके से वैल्यू पुट करने पर किन्हीं भी तीन राशियों, चाल, दूरी और समय में दो चीजें दी रहेगी, तीसरी चीज आपसे वो पूछेगा। तो ये हो गया बेसिक कॉन्सेप्ट कंप्लीट। मैंने कुछ क्वेश्चंस भी करवाए थे <clears throat> sorry, तो अब मैं जो है उसमें आगे बढ़ूंगा। जो क्वेश्चंस मैं करवा चुका हूं उसको मैं नहीं समझा रहा हूं क्योंकि ऑब्वियसली हमें अब आगे बढ़ना है। चलिए तो अब नए कॉन्सेप्ट से हम काम करना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर नया कॉन्सेप्ट क्या होगा ये भी समझ लेते हैं। तो ध्यान देना, सबसे पहले तो मैं जरा पेन सिलेक्ट कर लेता हूं और फिर मैं आपको पहले शॉर्ट ट्रिक बताऊंगा इस क्वेश्चन की, और इसके शॉर्ट ट्रिक के बाद में मैं आपको फिर आ, ये भी बताऊंगा कि ये क्वेश्चन हुआ कैसे। ठीक है, ध्यान देना। प्रश्न है न्यू कॉन्सेप्ट पे, और जब भी मैं न्यू कॉन्सेप्ट लिखूं तो समझ जाना कि हम कुछ नया सीखने वाले हैं। एक व्यक्ति कार द्वारा नगर ए से नगर बी तक बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से जाता है। ठीक है, वह नगर बी से नगर ए तक 48 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से वापस लौटता है, तो पूरी यात्रा में उसकी औसत चाल औसत चाल क्या है? तो यहां पर ध्यान देने वाली बात यह है कि आपको यह क्वेश्चन औसत चाल पे पूछा है। अभी तक के सारे क्वेश्चन आपने सिर्फ चाल पे किए थे, ये पूछा गया औसत पे। तो यहां पर आपको ध्यान देना है कि औसत चाल का मतलब एवरेज स्पीड को हम कैसे सॉल्व करेंगे। पहले मैं ट्रिक के माध्यम से समझा देता हूं, फिर मैं उसको बेसिक में भी समझाऊंगा कि यहां पर क्या कहा गया कि ये रहा बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा, ये पहला स्पीड है, और उसी के नीचे लिखा है 48 किलोमीटर प्रति घंटा दूसरा स्पीड है। पहले मैं ट्रिक से करवा रहा हूं, मैं इसको कर रहा हूं two times seventy two multiplied by forty eight। पहले तो मैंने टू के साथ मल्टीप्लाई कर दिया दोनों स्पीड को, फिर मैंने नीचे 72 प्लस 48 कर दिया। तो यहां पर दोनों स्पीड्स को ऊपर गुणा करा टू के साथ और दोनों को बाद में मैंने मल्टी प्लस कर दिया। अब मैं इसको सॉल्व करता हूं, तो सॉल्व करने पर two into seventy two multiplied by अरे मल्टीप्लाइड बाय 48 डिवाइडेड बाय, इसको जोड़ देंगे तो आठ और दो दस की शून्य हासिल का एक, सात और चार ग्यारह और एक बारह, और ये बहत्तर से इसको मैं काट देता हूं तो बारह छह बहत्तर, छह दूनी बारह, तो मैं इसको यहाँ सॉल्व कर रहा हूँ, बारह मल्टीप्लाइड में 48 डिवाइडेड बाय टेन। मैंने जीरो का अभी नहीं काटा क्योंकि वो डेसिमल लगाने में मेरी मदद करेगा। अब मैं बारह का पहाड़ा ले लेता हूँ, बारह अट्ठे छियानवे, छियानवे की छः, हासिल का आ गया नौ, और बारह चौक अड़तालीस, अड़तालीस और नौ हो गया सत्तावन, फिफ्टी सेवन। ध्यान देना कैलकुलेशन पे। और यहाँ पर टेन से ये डेसिमल लगा दिया मैंने, तो यहाँ पर एग्जैक्ट आंसर क्या आ गया फिफ्टी सेवन पॉइंट सिक्स। मैं एक बार फिर से मिटा के लिख देता हूँ इसको। यहाँ पर एग्जैक्ट आंसर क्या आएगा जो अभी मैंने निकाला था फिफ्टी सेवन पॉइंट सिक्स, और ये फिफ्टी सेवन पॉइंट सिक्स कहीं पर दिख रहा है क्या? बिल्कुल दिख रहा है, ये बी ऑप्शन पे दिख रहा है fifty seven point six kilometre per hour इसका एवरेज स्पीड है। अब ये तो मैंने आपको बता दिया कि ऐसे क्वेश्चंस में आप एवरेज स्पीड पे क्वेश्चन कैसे करोगे। अब मैं आपको इसका पूरा बेसिक समझाता हूं, क्योंकि बेसिक से ही हमें अपने आप में कॉन्फिडेंस आता है कि हम ये टू के मल-, टू का मल्टीप्लाई क्यों कर रहे हैं, दोनों स्पीड्स को हम मल्टीप्लाई क्यों कर रहे हैं, नीचे दोनों को जोड़ क्यों रहे हैं। तो पूरा मैं बेसिक से समझा रहा हूं और फिर आपको पता चलेगा तो आपका कॉन्फिडेंस और बढ़ जाएगा। अब इसको मैं पूरा मिटा रहा हूं, आप इस, यदि इसको ऐसे ही समझना चाहते हैं तो ये मैंने फाइनलाइज कर दिया, इसको ऐसे चिपका देंगे, लेकिन आगे के क्वेश्चन नहीं होंगे, इसलिए बेसिक सीख लेना। अब मैंने इसको पूरा मिटा दिया है। आ, मैं कोशिश करता हूं कि मैं एक थोड़ी सी जगह बना लूं और उसके बाद में फिर हम आगे बढ़ते हैं, है ना। जस्ट अ सेकेंड, ओके, अच्छा, अरे ठीक है। उम्मीद करता हूं कि ये क्वेश्चन अभी भी आपको दिखाई दे रहा होगा और स्पीड मुझे थोड़ा सा स्पेस चाहिए रहेगा, इस वजह से मैंने जो है ये थोड़ा सा जगह बना लिया है। ओके, तो अब मैं आपको ये क्वेश्चंस अच्छे से करवा पाऊंगा ऐसा उम्मीद करता हूं। देखो, प्रश्न में कहा कि एक व्यक्ति कार द्वारा नगर ए से नगर बी तक बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटे गति से जाता है। तो मैंने माना कि ये नगर ए है यहाँ पर, और यहाँ पर है नगर बी, और यहाँ से यहाँ पर ये व्यक्ति जा रहा है। इसके बीच में जाते वक्त इसकी स्पीड जो होती है वो 72 किलोमीटर पर आवर, किलोमीटर प्रति घंटे को मैं किलोमीटर पर आवर के एम पी एच लिखूंगा। तो ये जाते वक्त इसकी स्पीड है। प्रश्न में आगे कहा तथा वह नगर बी से नगर ए वापस आता है 48 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से, मतलब जब बी से ए पर आ रहा है तो उसकी गति है 48 के एम पी एच, यानी वो ए से बी जा रहा है और बी से वापस ए आ जा रहा है। आगे कहा गया कि घंटे की चाल से वापस लौटता है तो पूरी यात्रा में उसकी औसत चाल क्या होगी। अब मैं आपको औसत चाल का कॉन्सेप्ट बता रहा हूं। देखो, औसत चाल क्या होती है? औसत चाल का बेसिक फॉर्मूला है कि औसत चाल निकालने के लिए आपको कुल दूरी पता होनी चाहिए, बटा में उस कुल दूरी को चलने में कुल समय कितना लगा है वो आपको पता होना चाहिए। यदि ये दोनों चीजें आपको पता हैं तो आप किसी भी प्रश्न में औसत चाल निकाल सकते हैं। ठीक है, स्पेस की मुझे ज्यादा जरूरत पड़ेगी इसीलिए मैं इसको छोटा बड़ा करता रहूंगा। ध्यान देना है, औसत चाल के लिए कुल दूरी कितनी हो जाएगी, तो आप कहेंगे सर कुल दूरी यहाँ पर D1 और D2 है। तो आप कहेंगे कैसे D1 D2, देखो A से B जा रहा है और B से वो वापस A पर आ रहा है, तो कुल समय कितना लगेगा T1 plus T2। तो आप कहेंगे क्यों T1 T2, क्योंकि जाते वक्त उसकी गति और कुछ है और आते वक्त उसकी गति यानी कि चाल यानी कि स्पीड कुछ और है, जिसकी वजह से गति और समय व्युत्क्रम में होते हैं। गति बढ़ाओगे तो समय कम लगेगा, गति कम करोगे तो समय ज्यादा लगेगा। इस प्रकार से यहां तक मैं पहुंच गया हूं कि average speed equals to D one plus D two यदि दो सेगमेंट हैं और T one upon T two, इतना अच्छे से समझ गए। इसी के जगह यदि तीसरा सेगमेंट आया तो आप क्या करोगे, D3 कर दोगे। आ गया समझ में? तो यहां पर मैं स्पेशल कंडीशन का क्वेश्चन करवा रहा हूं जहां पर ए से बी और फिर वापस बी से ए पर हम आ जा रहे हैं। बड़े शांति से समझना इस बात को। मैं यहां क्या कर रहा हूं, जितना वाप जा रहा हूं उतना ही वापस आ रहा हूं। तो यहां पर अब मैं इसी इक्वेशन को जो नीचे लिखी है इसको थोड़ा स्पेशल तरीके से लिखूंगा। तो यहां पर मैं कहूंगा कि औसत चाल, पूरा नहीं लिख रहा हूं, औसत चाल हो जाएगा d plus D. तो आप कहेंगे सर आपने d एक ही बार और फिर एक बार क्यों लिखा, क्योंकि दूरी जितनी जा रहा है उतनी ही वापस आ रहा है। अब मैं यहां पर T1 और T2 की जगह कुछ रखूंगा। क्यों रखूंगा, क्योंकि पूरे प्रश्न में मुझे सिर्फ और सिर्फ दो चाल दी हैं, समय कहीं नहीं दिया। तो अब मैं क्या करता हूं, इस T1 और T2 की जगह मैं ध्यान देना क्या कर रहा हूं कि हम जानते हैं S बराबर D बटा T होता है, तो T बराबर D बटा S होगा। इसका मतलब यहां ध्यान देना T1 की जगह मैं D1 upon S one रख सकता हूं और T2 की जगह मैं D2 upon S two रख सकता हूं। तो मैं अब आपको यहां पर एक ऐसी जगह वापस ले जा रहा हूं जहां पर कि बहुत सारे क्वेश्चंस हमारे सॉल्व होने वाले हैं। तो चलो भाई, मैंने T1 और T2 की जगह जो यहाँ पर T1 और T2 रखा हुआ है उसकी जगह पर मैंने रख दिया D upon S one plus D upon S two. आ गया समझ में? अब ध्यान देना, ये जो स्पेशल कंडीशन वाला कॉन्सेप्ट है कि औसत चाल बराबर ऊपर मैंने d और d लिखा, जाने में और आने में लगी दूरी, बटा में T1 और T2 को मैंने बदल दिया दूरी और चाल में।
अब यहीं पर रुक जाओ ताकि मैं आपको आगे के लिए तैयार कर सकूं। और यही वो कॉन्सेप्ट है, ये तो स्पेशल कॉन्सेप्ट हो गया, ध्यान देना, ये तो स्पेशल कॉन्सेप्ट हो गया। ये स्पेशल कॉन्सेप्ट कहाँ लगेगा, जब जितना जा रहे हो उतना वापस आ जाओगे, तो स्पेशल कॉन्सेप्ट। लेकिन यदि आपको दूरियां अलग अलग दी रहेगी तब आप क्या करोगे, तो इसी से आगे बढ़ेंगे। ध्यान देना, मैं बाद में इसको हटा दूंगा, लेकिन अभी लिख के बता रहा हूं कि औसत चाल फिर आपके लिए क्या हो जाएगी, औसत चाल आपके लिए हो जाएगी पहला सेगमेंट D1 plus दूसरा सेगमेंट D2, और यदि तीसरा सेगमेंट D3 आ गया तो आप D3 भी रख देना, चौथा आ गया तो D4 रख देना। अभी मैं तीन सेगमेंट ले रहा हूं, दो होगा तो दो रख देना। अब यहां पर ध्यान दो, यदि आप T1 की बात करोगे, जैसे कि यहां पर T1 आया तो इस T1 को हटा करके आप क्या लिखने वाले हो, यहां पर जैसे मैंने लिख के बताया आपको, ये क्या लिखा हुआ था D upon S one, तो मैंने यहां पर लिख के बता दिया D one upon S one. अब ये कंडीशन में क्या लगा रहा हूं कि दूरियां अलग अलग होंगी, समान नहीं होंगी। फिर प्लस इस नीचे वाले T2 की जगह पर मैं क्या लिख दूंगा D2 upon S two, और प्लस T3 की जगह पर लिख दूंगा D3 upon S three. इस तरीके से यदि तीन सेगमेंट है तो तीन सेगमेंट के लिए ये कॉन्सेप्ट हो गया, दो हैं यदि तो दो सेगमेंट में ये दो चीजें यानी कि D3 और ये वाली चीजें हट जाएंगी, तो दो सेगमेंट का क्वेश्चन हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूं कि ये बेसिक चीज समझ गए हैं, जिसके आधार पे मैं आगे का क्वेश्चन करवाऊंगा। ठीक है, अब हम बात करेंगे आगे यानी कि स्पेशल केस की। तो स्पेशल केस हमारा क्या था, अब स्पेशल केस के लिए मैं ये मिटा रहा हूं, ठीक है, ये मैं बाद में फिर लिख दूंगा आपके लिए, लेकिन आप यदि सतत समझते हुए आ रहे हो मुझसे तो आपको दिक्कत नहीं जाएगी। अब मैं स्पेशल केस पे आ जाता हूं, और स्पेशल केस केस क्या है, जितना जाओगे उतना वापस आ जाओगे, यानी दूरी समान है। अब इसी में मैं आगे बढ़ता हूं और इसको सॉल्व करता हूं, तो ये हो गया टू डी अपॉन डी, मैंने कॉमन ले लिया तो ब्रैकेट में आ गया one upon S one plus one upon S two. ये डी से मैंने डी क्या कर दिया, कैंसिल कर दिया। अब है ना, ऊपर क्या बच गया, सिर्फ टू, ऊपर सिर्फ क्या बच जाएगा टू, और डिवाइडेड बाय नीचे क्या बच जाएगा, तो नीचे देखो नीचे बचा था one upon S one plus one upon S two, तो यहां पर मैं एलसीएम लूंगा, तो एलसीएम क्या आ जाएगा एस वन एस टू, ऊपर जाएगा S one plus S two. ये होता है अचर राशियों का एलसीएम निकालने का तरीका। नीचे दोनों को गुणा कर दो और ऊपर दोनों को प्लस या माइनस कर दो, इस आधार पे कि चिन्ह क्या है। अब यहाँ पर एक नियम लग गया कि बटे के बटे की संख्या क्या होगी, पलट जाएगी। मैं इसको थोड़ा सा जगह इस तरफ ले आता हूं, यदि मैं आ रहा हूं तो नहीं आऊंगा। तो ये हो गया two S one S two upon में S one plus S two. यही चीज तो मैंने सबसे पहले करी थी, यानी कि औसत चाल हो जाएगी टू टाइम्स ऑफ पहली स्पीड इनटू दूसरी स्पीड अपॉन में पहली स्पीड प्लस दूसरी स्पीड। यदि अभी अभी तक वीडियो को आप सतत देखते आए होगे तो मेरी बात समझ गए होगे कि यही चीज तो मैंने करी थी। अब आपको समझ में भी आ गया हो कि ये टू कहां से आया है। ये जो टू है ये उस Distance की वजह से आया है, जितना हम जा रहे हैं उतना हम आ रहे हैं। तो बिल्कुल भी अपना अतिरिक्त दिमाग मत लगाना कि सर जितना जा रहे हैं उतना और आगे और आगे, तो सर तीन आया तो तीन कर देंगे, चार आया तो चार कर देंगे, ऐसी बुद्धि मत लगाना। समझ गए? ऐसी बुद्धि बिल्कुल मत लगाना। ये स्पेशल केस है, फिर से समझ लो, है ना, ये स्पेशल केस है। और स्पेशल केस कौन सा है? जितना दूरी जा रहे हो उतना ही वापस आ रहे हो, या फिर ध्यान से समझना, तुम यहां से जितनी दूरी गए यहां से उतनी ही दूरी आगे चले गए, मतलब तुमको किसी भी तरीके से दो सेगमेंट में दूरी तय करनी है जिनमें दूरी क्या होगी, समान होगी, तभी ये स्पेशल केस लगेगा। ओके, समझ में आ गया आपको? तो अब ये सीधे सीधे मैं इस्तेमाल करूंगा जबकि दो सेगमेंट की दूरी समान है। चलो, तो इस प्रश्न को एक बार फिर से करने की इच्छा रखते हो क्या? बिल्कुल रखते हो तो मैं यहीं पर अब इस नीचे का तो लिखा रहने देता हूं, ऊपर ऊपर पे कर देता हूं। देखो, एक व्यक्ति कार द्वारा नगर ए से नगर बी गया, कितने? बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटे से, तथा वह नगर बी से नगर ए आ गया, कितना? अड़तालीस, बहत्तर गया अड़तालीस आ गया। जैसे ही आपने सोचा सर इसमें तो दो सेगमेंट है और जितना जा रहा है उतना आ रहा है, यानी दोनों दूरियां समान है, तो आप सीधे कॉन्सेप्ट रखोगे two S one S two upon में S one plus S two. Put the value, get the answer. Two times पहली Speed बहत्तर, दूसरी Speed अड़तालीस बटा में बहत्तर प्लस अड़तालीस, है ना, समझ गए होगे। आगे बढ़ते हैं, अब सॉल्व करेंगे तो टू टाइम्स बहत्तर, फिर से मैं वही काम कर रहा हूं, है ना, लेकिन इस बार तो मैं बहुत जल्दी करूंगा। ये 120 आया था, फिर मैंने इसको ना, इसको कितने सिक्स टाइम्स कैंसिल कर दिया था, है ना, फिर सिक्स से मैंने टू को गुणा करा था, तो 12 इंटू फोर्टी एट डिवाइडेड बाय कितना हो गया था 10, यहाँ पर 576 आया था और डेसिमल मैंने एक अंक के पहले लगा दिया था क्योंकि 10 से डिवाइड कर रहे थे, तो ये आ गया 57.6। इस प्रकार से मैंने कहा था बी ऑप्शन 57.6 किलोमीटर पर आवर इसका सही आंसर होगा। चलो अब आपको प्रैक्टिस करवाने के लिए नेक्स्ट क्वेश्चन करवाता हूं, अब भी पकड़ लोगे क्वेश्चन। देखो, एक आदमी एक स्थान से दूसरे स्थान तक 20 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से जाता है, एक स्थान से दूसरे स्थान तक, ठीक है। उसके बाद में तथा 5 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से वापस लौट जाता है, जितना गया उतना वापस आ गया, तो यहां पर स्पेशल केस लगेगा। पूरी यात्रा में उसकी औसत चाल कितनी थी? तो यहां पर मैंने कहा टू टाइम्स एस वन कितना है ट्वेंटी, तो ये मैंने ट्वेंटी रख दिया। एस टू कितना है फाइव, तो यहां पर मैंने फाइव रख दिया, डिवाइडेड बाय ट्वेंटी प्लस फाइव, ठीक है, तो ये हो जाएगा टू मल्टीप्लाइड में twenty into five divided by twenty five. ये फाइव से कितने फाइव बार कैंसिल हो गया, ये फाइव से ये फोर टाइम्स कैंसिल, तो चार दूनी आठ, आठ के एम पी एच यानी kilometre per hour. A option is the right answer. उम्मीद करता हूं प्रोसेस समझ गए होंगे। पहले मैंने ट्रिक समझाई, फिर ट्रिक बनी कैसे ये समझाई, अब मैं इस क्वेश्चन को ट्रिक से करवा रहा हूं। यदि कोई ईमानदारी से प्रयास करेगा तो हंड्रेड परसेंट संयम से वो सीख जाएगा। एक नाव एक स्थान से दूसरे स्थान तक छह किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से जाती है, गई वो एक स्थान से दूसरे स्थान, तथा पुनः उसी स्थान पर आठ किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से वापस लौट जाती है। जितना गई उतना वापस आ गई, तो उसकी औसत चाल क्या है? ये शब्द जब भी आ जाए और दो सेगमेंट समान हो, दो गुणा पहली चाल कितनी है सिक्स, दूसरी चाल कितनी है एट, डिवाइडेड बाय नीचे दोनों चालों को मैं जोड़ देता हूं, तो two times into six into eight. आप बोलोगे सर आप गुणा क्यों नहीं कर देते? देखो जब भी आपको राशियों को काटना हो तो गुणा नहीं करते, क्यों? बाद में काटना ही पड़ेगा, छह और चार चौदह है ना, आठ और छह चौदह। अब इसको दो से कैंसिल कर दूंगा तो दो से कितने सात बार कैंसिल हो गया, ये आठ छह क्या हो गया अड़तालीस, फोर्टी एट डिवाइडेड बाय सेवन, सात से सात छह बयालीस, बच गया छह बटा में सात, सिक्स सिक्स बाय सेवन यानी छह सही छह बटा सात। कहीं दिख रहा है क्या? Option A is the right answer. ये छाछठ बटा सात मत सोचना, ये लिखा ऐसा है कि छह अलग है फिर छह बटा सात। तो उम्मीद करता हूं कि अब इस कॉन्सेप्ट को आप अच्छे से समझ गए होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक व्यक्ति ए से बी तक साठ किलोमीटर प्रति घंटे की गति से जाता है तथा बी से ए 40 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से लौटता है, तो संपूर्ण यात्रा में उसकी औसत चाल कितनी होगी? अब तो तुम पकड़ लिए होगे क्वेश्चन को, बहुत तेजी से पकड़ा होगा। कैसे सर? जितना जा रहा है ए से बी उतना वापस आ रहा है। सर क्या करेंगे? सर इतनी जल्दी करेंगे कि हम इसको साठ को ऊपर लिखेंगे और 40 को गुणा कर देंगे, बटा में नीचे क्या करेंगे सर साठ और 40 को जोड़ देंगे। क्यों जोड़ेंगे? क्योंकि अभी हमने बेसिक से भी सीखा। तो ये हो गया टू टाइम्स ऑफ सिक्सटी मल्टीप्लाइड में फोर्टी डिवाइडेड बाय हंड्रेड। तो यहाँ पर ये दो जीरो से ये दो जीरो कैंसल, छह चौक चौबीस, चौबीस दूनी अड़तालीस, forty eight kilometre per hour is the right answer. Option D is right answer. चलिए, तो मेरे को लगता है पर्याप्त क्वेश्चन मैंने करवा दिए हैं इसके। ये आ गया फिर से लिखा हुआ न्यू कॉन्सेप्ट। तो अब आप कहोगे सर इसमें क्या है न्यू कॉन्सेप्ट में? तर्क समझना, मेरे जितने भी नोट्स हैं वो बहुत सिस्टमेटिक बने हुए हैं। क्यों सिस्टमेटिक बने हुए हैं? क्योंकि मैं आपको नोट्स के माध्यम से भी सिखाऊंगा कि कितने इजीली हम एक कॉन्सेप्ट से दूसरे कॉन्सेप्ट में घुस सकते हैं। कैसे?
एक व्यक्ति, शब्द पकड़ना, 15 किलोमीटर, ये देखो 15 किलोमीटर की दूरी 10 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से तय करता है, ठीक है, तथा अगले 10 किलोमीटर की दूरी 5 किलोमीटर प्रति घंटे से तय करता है। अब इस बात को तुम ध्यान दो, यहां पर ये D1 है और ये 10 किलोमीटर D2 है। आप कहोगे सर दूरी बदल गई, तो हम ये कॉन्सेप्ट नहीं लगा सकते कि 2 times of S1 S2 upon S1 plus S2, यानी कि दोनों गति को ऊपर गुणा कर दो, नीचे दोनों को जोड़ दो, ये नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि वो तभी लगती है जब दोनों दूरियां समान हो। अब यहां क्या करेंगे, इसीलिए मेरी बात को ध्यान दो, यदि आप बड़े ध्यान से पढ़ते आ रहे हो तो आप समझ जाओगे कि सर अब भी आपने थोड़ी देर पहले लिखा था कि औसत चाल बराबर पहला सेगमेंट प्लस दूसरा सेगमेंट बटा में D1 upon S1 plus D2 upon S2। ये मैंने 3 के साथ लिखा था, लेकिन मैंने कहा था कि दो सेगमेंट आए अलग अलग, तो आपको ये करना है। आ रहा है समझ में? तो यहां पर आपको D1 और D2 का वैल्यू रखना है, D1 S1 D2 S2 का वैल्यू रखना है और आंसर निकाल के लाना है। अब मैं आपको ये बता देता हूं कि आपसे गलती क्या होगी, क्योंकि मात्रक पढ़ते वक्त गलती होती है। कैसे? देखो गलती गलती भी बताऊंगा। 15 किलोमीटर की दूरी 10 किलोमीटर, फिर आदमी प्रति घंटा नहीं पढ़ता, तो कभी-कभी जब डेटा को पकड़ने जाता है ना, कैसे कि मैं ये रख दूं यहां पर, मैं वो रख दूं, तो वह गति की जगह दूरी रख देता है, दूरी की जगह गति। तो इस क्वेश्चन को सॉल्व कैसे करना है ये भी मैं आपको सिखा दूंगा। देखो वैल्यू पुट कैसे करना है वो समझाऊंगा। इसको ऐसे ऐसे, इस कॉन्सेप्ट को ऐसे विचार करना, ऐसे ये है प्लस ये है, तो आप वैल्यू कैसे पुट करोगे, पहले D1, देखो ये D1 पहले आ रहा है 15 किलोमीटर, फिर नीचे D1 को ही रखोगे और फिर इसी के नीचे S1 को रखोगे, ठीक है, फिर प्लस करके D2 रखोगे जो कि ये 10 किलोमीटर, और उसी के बाद में उसकी गति भी दी रहेगी, तो जो सीक्वेंस है वो मेंटेन हो जाएगा, ठीक है। चलो अब रखते हैं हम, मैं आपको बताता भी हूं कैसे करना है। आ, बहुत ज्यादा यदि हो गया है तो मैं मिटा देता हूं ताकि अच्छे से हम समझ सकें, ठीक है। अब सेगमेंट कैसे रखेंगे ध्यान दो, 15 किलोमीटर की दूरी 10 किलोमीटर प्रति घंटे से, तो देखो 15 किलोमीटर की दूरी बटे में 15 किलोमीटर की दूरी 10 किलोमीटर से, तो ये देखो D1, D1 और S1 सीधे रख दिया एक ही बार में, तो कंफ्यूजन नहीं होगा। फिर मैं इसको प्लस करूंगा, फिर मैं इसको नीचे भी प्लस करूंगा, प्लस करके अगला सेगमेंट तथा अगले 10 किलोमीटर की दूरी 5 किलोमीटर प्रति घंटे, यानी कि अगले 10 किलोमीटर की दूरी 10 किलोमीटर की दूरी 5 किलोमीटर प्रति घंटे से। तो इस तरीके से क्या होगा कि आपका काम सरल हो जाएगा। अब क्या करेंगे सर, इसको काट दो, एक काम करो, 5 तिया 15, 5 दूनी 10, सर 5 दूनी 10, 5 एकम 5। अब इसको हम क्या कर देंगे, जोड़ देंगे। तो यहाँ पर देखो 15 और 10 कितना हो गया, 25, 25। नीचे क्या हो जाएगा, 3 बटा दो, मैं इसको करके भी बता देता हूं शांति से, 3 बटा दो धन ये हो गया 2।
ये दो, दो दूनी चार, चार और तीन सात, तो पच्चीस बटा सात बटा दो, ठीक है, इतना समझ गए होंगे मैं उम्मीद करता हूं, है ना। नेक्स्ट पच्चीस बटा सात बटा दो, तो ये हो जाएगा पचास बटा सात और सात यानी सातु सातु उन पचास बच गया एक और एक बटा सात, ये आना चाहिए इसका आंसर। कहीं पर दिख रहा है क्या? सात सही एक बटा सात कहीं पर दिख रहा है क्या? दिख रहा है, सात सही एक बटा सात, ऑप्शन ए पर सात सही एक बटा सात, seven one by seven kilometre per hour सही आंसर आ गया। तो जब भी, फिर से रुक के बताऊंगा, जब भी जितनी दूरी जाता है उतनी ही दूरी आगे जाए तो आपको कॉन्सेप्ट क्या लगाना है, लगाना है two S one S two upon S one plus S two. लेकिन यदि दूरी बदल जाए दो सेगमेंट की तो आपको कॉन्सेप्ट लगाना है जो मैंने अभी लिखा, और फिर से मैं लिख के बता दूंगा कि डी वन फिर D one upon S one upon, अरे चल नहीं रहा है, एस वन, ठीक है, ये एस वन है, प्लस में D two upon D two upon S two. ये कॉन्सेप्ट मैं पहले भी पढ़ा चुका था औसत चाल के कॉन्सेप्ट में। अगला प्रश्न पढ़ेंगे ताकि हम जल्दी से क्वेश्चन को सॉल्व कर सकें। एक कार्यस्थल ए से बी तक साठ किलोमीटर की दूरी 40 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से तथा बी से सी तक। अब देखो ए से बी, ये रहा ए, और ए से कहां पर गया बी, और बी से फिर सी, बी से सी 90 किलोमीटर की दूरी। तो पहले सेगमेंट की दूरी साठ थी, बाद वाले की हो गई 90, दूरी बदल गई। साठ किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से जाती है, तो पूरी यात्रा के दौरान उसकी औसत गति क्या होगी? अभी मैंने बताया कैसे निकालना है। औसत गति बराबर, ध्यान देना, D one upon D one upon S one फिर plus D two upon D two upon S two, ठीक है। यदि मैं भाषा का इस्तेमाल इसलिए कर रहा हूं ताकि आपको लॉजिक समझ सके आप। D1 कितना है तो आप बोलोगे सर साठ किलोमीटर, ये रख दिया, बटे में फिर उसी वक्त साठ रख देना और उसकी गति बाजू में मिल जाएगी आपको 40, प्लस कर देना। फिर दूसरा सेगमेंट कितना 90 किलोमीटर का है, बटे में फिर प्लस करके 90 रख देना और उसी के रिस्पेक्ट में दूरी कितनी आ जाएगी साठ। तो इस तरीके से अब आप इसको क्या कर दीजिएगा, सॉल्व कर देना है आपको। चलो सॉल्व करते हैं, तो ये हो जाएगा ऊपर जोड़ करके 150 बटे में आ, आप इसको 20 से कैंसिल कर सकते हो वैसे तो 20 से कैंसिल करोगे तो तीन बार, 20 से कैंसिल करोगे दो बार, 30 से कैंसिल करोगे दो बार, 30 से कैंसिल करोगे तीन बार, तो ये आ, तीन बटा दो, तीन बटा दो, तो ये हो जाएगा दो तीन बटा दो, तो ये तीन से तीन कैंसिल हो गया और ये आप तीन से कैंसिल कर देना तो ये आ जाएगा पचास kilometre per hour. Calculation कैसे करी वो समझ लो। 150 ऊपर जोड़ दिया, नीचे जो है वो यहाँ पर ध्यान देना ये प्लस का चिन्ह था, तीन बटा दो और तीन बटा दो, यदि तीन बटा दो प्लस तीन बटा दो दोनों चीजें दोनों भिन्न एक जैसे हों तो जितनी भी बार वो आते हैं उस उतना आगे लिख करके उसको तीन बटा दो से गुणा कर दो ऐसे। यदि उदाहरण के लिए बोल रहा हूं, ध्यान देना अभी नहीं, यदि इसी के आगे एक और तीन बटा दो होता तो हम तीन गुणा तीन बटा दो करते। इसी के आगे यदि चार बार होता यानी कि चार बार आपको लिखा जाता तो आप चार गुणा तीन बटा चार कर देते। इस तरीके से आप जोड़ लेना। चलो तो ये मैंने आपको जोड़ना भी बता दिया और आंसर भी बता दिया कि 50 kilometre per hour is the right answer. Next question देखें भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। एक व्यक्ति 24 किलोमीटर की दूरी 6 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से तथा अगले 32 किलोमीटर की दूरी 8 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से तय करता है तो उसकी औसत गति क्या होगी। अभी मैंने आपको बताया, ये रही पहली दूरी बटा में पहली दूरी बटा में पहली चाल कितनी है 6, प्लस करना दूसरी गति कितनी है 32, प्लस में दूसरी गति बटा में दूसरी चाल कितनी है 8। अब इसको सॉल्व कर दो तो ये ऊपर का जोड़ देते हैं, चार और दो छः, तीन और दो पाँच, बटा में छः चौक चौबीस, आठ चौक बत्तीस, तो बटे में आठ आ जाएगा। तो ये हो जाएगा आठू सातू छप्पन, seven kilometre per hour is B option is the right answer. ठीक है, उम्मीद करता हूं समझ गए होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब थोड़ा सा ध्यान देना, यदि यहां पर आपको कुछ बदलाव दिख रहा हो प्रश्न में कि एक व्यक्ति 24 किलोमीटर की दूरी, तो बोले सर ये D1 है, 6 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से, तो आप बोलोगे सर ये S1 है, कि चाल से अगले, है ना, की चाल से अगले 24 किलोमीटर की दूरी 8 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से, तो आप बोलोगे सर ये D2 और S2 है चाल से, तथा अगले 24 किलोमीटर की दूरी, तो आप बोलोगे सर ये तीसरी बार आ गया, तो कोई बात नहीं, तीसरी बार आने दो, 12 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से तय करता है, तो पूरी दो यात्रा के दौरान उसकी औसत चाल कितनी है। अब फिर से वही वाली बात है, अब मैं थोड़ा लिख के बता देता हूं, D1 तो फिर D1 upon S1, फिर दूसरी बार का सेगमेंट D2 तो प्लस करके D2 upon S2, फिर तीसरी बार का सेगमेंट D3 तो D3 upon S3। बस इसको अपने को वैल्यू को पुट करना है, क्वेश्चन थोड़ा बड़ा लगेगा लेकिन अपन सॉल्व कर सकते हैं, ऐसी कोई बहुत बड़ी चीज नहीं है। देखो पहली दूरी कितनी है तो आप बोलोगे 24 और उसी के बटे में लिख देना 24 और बटे में पहली चाल कितनी 6, फिर प्लस कर देना, दूसरी देखो 24, फिर दूसरा सेगमेंट भी 24 प्लस कर देना, कितना दूरी है 8, तो ये हो जाएगा 24 बटा में 8, फिर आगे प्लस 24। तीसरा सेगमेंट 24 किलोमीटर का कितनी गति से 12, तो यहाँ पर फिर 24 बटा में 12। अब इसको सॉल्व कर देंगे, 24 24 24, तो आप इसको जोड़ोगे तो इस तरीके से जोड़ना, 3 गुणा 24। अब भी थोड़ी देर पहले भिन्न में भी मैंने यही बताया था, कोई भी राशि जितनी बार जुड़ रही है उसको लिख करके उतनी संख्या से गुणा कर दो। नीचे को सॉल्व करते हैं तो नीचे कैसे सॉल्व होगा, 6 चौक 24, 8 तिया 24 और 12 दूनी 24, तो यहाँ पर 4 और 3 7 और 2 9, तो ये बटे में आ गया 9। ध्यान देना ये 9 लिखा है। अब इसको सॉल्व कर दूंगा मैं, तो 3 तिया 9 और तीन आठू चौबीस, eight kilometre per hour is the right answer. कहाँ दिख रहा है, ऑप्शन ए पर दिख रहा है, 8 किलोमीटर पर आवर इसका सही जवाब होगा। तो ये मैंने आपको एक ही कॉन्सेप्ट पर आधारित क्वेश्चन कंप्लीट करवा रहा हूं। आगे बढ़ते हैं। एक बस 20 किलोमीटर की 20 किलोमीटर 10 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से, तो ये D1 हो गया, ये S1 हो गया, की चाल से अगले 30 किलोमीटर की दूरी 20 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से, अगले 50 किलोमीटर की दूरी 40 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से तथा अंतिम 10 किलोमीटर की दूरी 60 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से तय करती है, तो उसकी औसत चाल कितनी होगी। कितने सेगमेंट आए हैं, यदि कंफ्यूज हो गए हो तो मैं बता देता हूं, 4 सेगमेंट आए हैं इसमें, D1, D2, D3, D4। अब मैं इसमें वैल्यू नहीं रख, मतलब D1, D2 नहीं लिखूंगा, सीधे वैल्यू रखता हूं। ये पहली दूरी तो ये हो गई 20, और इसी के वक्त यहीं पर मैं 20 बटा इसी के रिस्पेक्ट की चाल इसके साथ में नीचे लिख दूंगा। इसीलिए मैंने ये तरीका बताया, वरना आप D1 फिर D2 ढूंढते ढूंढते कहीं 30 की जगह 20 रख दोगे, 20 की जगह 30 रख दोगे, गलती नहीं होगा अब आपसे, क्योंकि अपने पहला सेगमेंट कंप्लीट कर लिया, प्लस लगाना प्लस लगाना। दूसरा सेगमेंट 30 किलोमीटर की दूरी बटे में रखना 30 और 20 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से, प्लस तीसरा सेगमेंट 50 का है और 40 का है, तो यानी कि 50 फिर बटे में 50 और बटा में 40, फिर प्लस लगा देना है ना, और प्लस लगा करके आखिरी सेगमेंट 10 किलोमीटर का 60 किलोमीटर के हिसाब से, तो 10 10 बटा 60। चलो भाई अब मैं इसको सॉल्व करूंगा शांति से। तो ये पहले जोड़ देते हैं, 20 बीस पचास है ना, 20 50 और 50 100 और 110, तो 110 आ गया बटा में। अब इसको 0 से 0 कैंसिल, 0 से 0 कैंसिल, 0 से 0 कैंसिल, 0 से 0 कैंसिल, सब 0 हटा दिए। अब मैं एलसीएम ले लेता हूँ, 6 सबसे बड़ी संख्या, तो 6 के हिसाब से 4 से डिवाइड नहीं होता, तो 6 दूनी 12, तो 12 क्या आ गया इनका एलसीएम नीचे वाली संख्याओं का। आप ध्यान देना, 12 को 1 से डिवाइड, 12 को 1 से डिवाइड करा और ऊपर 2 से गुणा करा, तो 12 दूनी चौबीस, ट्वेंटी फोर आ गया, प्लस यहाँ पर बारह को बारह को दो से डिवाइड करा तो कितना आ गया छह, और छह को तीन से गुणा किया छह तिया अठारह, प्लस बारह को चार से डिवाइड करा और फिर चार यानी चार तिया बारह और तीन को ऊपर गुणा करा तीन पांच छह पंद्रह, है ना। समझ रहे होगे कि मैं क्या कर रहा हूँ, एलसीएम ले रहा हूँ और क्या बेसिक तरीके से। तो तीन चौक तीना तीना पांच पंद्रह। अब इसके बाद में छह को बारह से डिवाइड करा दो बार और दो छह को दो से डिवाइड करा और दो ऊपर लिख दिया। अब मैं इसको आगे बढ़ा रहा हूं, 110 के साथ में 110 के साथ में 12 ऊपर गुणा चला जाएगा, बटे में इन सबको राशियों को हम जोड़ देंगे तो दो और पांच सात, सात और आठ पंद्रह, पंद्रह और चार उन्नीस की नौ हासिल का एक, एक और एक दो, दो और एक तीन, तीन और दो पांच, तो 59 आ गया आंसर। अब ध्यान दो, ये प्रश्न में एक बहुत शानदार चीज आपके साथ होने वाली है कि ये नंबर पूरा नहीं कटेगा और आखिरी में आप बोल सकते हो सर प्रिंटिंग मिस्टेक होगी, आप सुधार दीजिए। नहीं, क्योंकि सारे आंसर्स एब्सोल्यूट हैं, जबकि 59 अभाज्य संख्या है जो ना तो 110 को पूरा काट रही है, ना दो को पूरा काटेगी, ना दो से पूरी कटेगी। अब ऐसे क्वेश्चनों को करते वक्त हम तीन चार बार कंफ्यूज हो जाते हैं कि सर करें तो करें क्या, करें तो करें क्या। आप प्रश्न को अच्छे से पढ़ो, वो पूछ क्या रहा है। देखो प्रश्न को अच्छे से पढ़ेंगे, उसकी औसत चाल लगभग क्या है। लगभग शब्द का मतलब जब भी आए तो समझ जाना कि वो आपको बोल रहा है कि डेटा को थोड़ा इधर उधर कर दो, क्योंकि आंसर आप अपने हिसाब से थोड़ा बहुत इधर करके ला सकते हो, क्योंकि लगभग बोल रहा है वो, इसीलिए एग्जैक्ट पूरा नहीं कट रहा है। इसीलिए मैं अपने सुविधा से एक नंबर को किसी तरीके से बदलूंगा और वो नंबर है 59, क्योंकि ये जो नंबर है ये कहीं ना कहीं मुझे दिक्कत दे रहा है और यदि मैं इसको बदल दूंगा तो मेरा काम हो जाएगा, क्योंकि 110 ये है 12 बटा में इसको यदि मैंने सिर्फ छोटा सा बदलाव करके एक बढ़ा दिया, जो कि मैं कर सकता हूं, तो यहां पर इसको हमें समझना है कि क्या है। इसको सॉल्व करेंगे, बारह पंजे साठ और पांच से आप इसको काट दो, पांच दूनी दस, एक बच गया, पांच दूनी दस kilometre per hour, 22 kilometre per hour is the right answer. कहीं पर आपको दिख रहा है क्या? 100% दिख रहा है ऑप्शन ए पर 22, 22 kilometre per hour is the right answer. उम्मीद करता हूं कि आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, जो आखिरी तक तो इजी लग रहा था, लेकिन यदि आपको ये चीज नहीं पता होती कि लगभग का मतलब क्या है तो आप कहीं ना कहीं गलती कर देते। चलो आगे बढ़ते हैं। हो गया एक सेगमेंट पूरा, एक आध क्वेश्चन बचा है क्या? यस, बहुत बढ़िया क्वेश्चन। देखो नए नए प्रकार की चीजें लाया हूं आपके लिए, और नए नए प्रकार की इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि पढ़ते एक ही चीज है हम, लेकिन तीन से चार उसमें क्या है ना, शब्दावली में अंतर आ जाते हैं तो हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि ये नए नए क्वेश्चन आ रहे हैं। नहीं, देखो एक समान, एक समान, मैंने कहा एक समान दूरी क्रमशः 20 किलोमीटर प्रति घंटा, 30 किलोमीटर प्रति घंटा, 40 किलोमीटर प्रति घंटा और 60 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से जाती है, तो उसकी औसत चाल क्या होगी। अब आपसे पूछा है औसत चाल क्या होगी। आप बोलोगे सर अभी तक हमें दूरी के साथ में चाल दी जाती थी, लेकिन इस पूरे प्रश्न में हमें दूरी कहीं नहीं दी गई। देखो शब्दों को अच्छे से पढ़ा करो, इसमें उसने कहा है एक समान दूरी, मतलब कि जितनी भी चाल आपको दी है उतनी दूरी है और उतनी दूरी सभी क्या है, समान है। चार दूरी, चार यदि आपको चाल दी है तो चार सेगमेंट के दूरी भी होगी, इसीलिए इस कॉन्सेप्ट में ध्यान देना। ऊपर मैं लिखूंगा डी, मैं बेसिक से एकदम एकदम नीचे से बताऊं तो यहाँ डी चार बार लिख दिया, मैं चार गुना डी भी लिख सकता था लेकिन मैंने चार बार डी लिख दिया। अब यही डी जो है नीचे किसके साथ आएगा, पहले बीस के साथ आएगा, यही डी पहले फिर किसके साथ आएगा, तीस के साथ, यही डी किसके साथ आएगा, चालीस के साथ, ठीक है फोर्टी है ये, और यही डी किसके साथ आएगा, आखिरी में साठ के साथ। अब इसको जब हम सॉल्व कर देंगे तो ये हमारा आंसर आ जाएगा। कैसे ध्यान देना है, देखो ये ऊपर क्या हो गया, फोर टाइम्स ऑफ डी, नीचे का डी मैंने कॉमन ले लिया, one twenty, one upon thirty, one upon forty, one upon sixty, ये नीचे बच गया। ये डी से डी कैंसिल हो गया तो ऊपर क्या बच गया, फोर, नीचे का मैं एलसीएम ले लेता हूं तो one by six, one twenty, one thirty, one forty, one by sixty का एलसीएम कितना आ जाएगा, अब भी निकाला था वन ट्वेंटी, एक सौ बीस, वन ट्वेंटी, साठ का डबल, यानी एक सौ बीस ट्वेंटी से कितने बार कटेगा, तो बोलोगे सर सिक्स टाइम्स। फिर एक सौ बीस थर्टी से कितनी बार कटेगा, तो आप कहोगे सर फोर टाइम्स। एक सौ बीस फोर्टी से कितनी बार कटेगा, थ्री टाइम्स, और एक सौ बीस साठ से कितनी बार कटेगा, टू टाइम्स। अब ये फोर इंटू वन ट्वेंटी और नीचे सबको जोड़ देना, तो यहाँ जाएगा छः और चार दस, दस और पाँच पंद्रह, ठीक है। अब यहाँ पर आपको ध्यान देना है कि यहाँ पर 120 और आ गया 15, 15 से आप इसको काट दोगे, पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस, और इस तरीके से देखो पूरा तो चार छह चार दस और पाँच पंद्रह, ठीक है। तो आठ चौक बत्तीस, thirty two kilometre per hour is the right answer, ठीक है। ये ऑप्शंस में कहीं दिख इसलिए नहीं रहा क्योंकि ऑप्शंस में थोड़ा सा प्रिंटिंग मिस्टेक हो गया है, है ना। आप इसके कैलकुलेशंस को चेक करोगे तो आप देख लोगे, तो यहाँ पर 32 किलोमीटर पर आवर इसका सही आंसर आएगा, जबकि दूरियां सभी सेगमेंट के लिए समान थी। एलसीएम लेके पूरा क्वेश्चन हो गया।
तो ध्यान देने वाली बात यह है कि किसी भी क्वेश्चन को हम कितने ज्यादा ट्रिक से कर सकते हैं। देखिए ट्रिक्स अपनी जगह सही होती है, लेकिन आपको ये बात का भी ध्यान रखना है कि आप सिर्फ गणित नहीं कर रहे हैं, आपको जीके भी पढ़ना है, सारी चीजें करनी है, तो आपको एक बैलेंस्ड मेथड लेके चलना पड़ेगा, जिसमें कि सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि वो क्वेश्चन आपसे फर्स्ट कंडीशन में, यानी कि जो पहली सोच आपके अंदर आती है उसके आधार पे ये कैसे बन जाएगा। बशर्ते कि आप ये सोच रहे हैं कि इसमें कौन सा कॉन्सेप्ट लगेगा, मैं क्या करूं नंबरों के आधार पे, उतनी देर में तो आप उस प्रोसेस से पूरे मैथमेटिक्स को खत्म कर दोगे। तो यहां पर ध्यान देना है आपको कि समय बिल्कुल बचाइए, लेकिन इस बात को भी समझिए कि मैच्योरिटी आपके अंदर होनी चाहिए कि कहाँ समय बचाना है और कहाँ पर बेसिक से करना है। ये क्वेश्चन मैंने आपको कंप्लीट करवा दिया अच्छे तरीके से। अब मैं आपको आगे पढ़ा रहा हूं सापेक्ष गति, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। मैंने यहां पर लिखा है रिलेटिव Speed. रिलेटिव Speed यानी कि हिंदी में इसको हम कहते हैं सापेक्ष गति। अब हम जो क्वेश्चन कंप्लीट करने वाले हैं वो सापेक्ष गति से संबंधित होंगे और इंग्लिश में सापेक्ष को रिलेटिव कहा जाता है। तो यहां पर ये जो शब्द रिलेटिव है इससे आपको अच्छे से समझ में आएगा कि यहां पर हम कौन से कॉन्सेप्ट को इस्तेमाल करने वाले हैं। उसके पहले हम क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। क्या है क्वेश्चन? कि दो समान स्थानों के बीच की दूरी, दो समान स्थानों के बीच की दूरी 400 किलोमीटर है। दो रेलगाड़ियां दोनों स्थानों से 45 किलोमीटर प्रति घंटे और 35 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से निकलती है, तो दोनों कितने घंटों के बाद एक दूसरे से मिलेंगी? अब देखने वाली बात यह है कि क्वेश्चन ये है कि एक स्थान ये रहा, एक स्थान ये रहा, पहली वाली रेलगाड़ी और दूसरी वाली रेलगाड़ी एक दूसरे की तरफ चल रही हैं। प्रश्न में कहा गया कि वो कितने घंटे के बाद एक दूसरे से मिल जाएंगी, जबकि आपको सिर्फ दो चाल दी है और एक दूरी दी है। अब आप यहां पर कहेंगे कि सर मैंने जो अभी तक कॉन्सेप्ट पढ़ा वो पढ़ा speed equals to distance upon time, यानी चाल बराबर दूरी बटा समय। सर मुझे Distance तो दिख रही है 400 किलोमीटर की, सर मुझे कितने घंटे में समय वो भी पता चल गया कि टी निकालना है, लेकिन मैं चाल 45 किलोमीटर प्रति घंटा रखूं या 35 किलोमीटर प्रति घंटा रखूं, ये आप मुझे बता दीजिए कि सर यहां पर तो एस आता है, चाल आती है, मैं कौन सी चाल रखूं, 45 रखूं या 35 रखूं। अब ध्यान देना, यहीं पर हमें ये रिलेटिव Speed के कॉन्सेप्ट को समझना पड़ेगा। जब भी आपको प्रश्न में दो चाल दी हो तब आपको इस बात का ध्यान रखना है कि वहां पर एक Speed को दूसरे Speed से रिलेट किया जा रहा है, वहीं से शब्द आता है रिलेटिव। अब इस बात को तर्क से समझिएगा कि मैं आपको एक एग्जाम्पल से समझा रहा हूं। ये एक बस है, आप इसको बस समझिए, ये जो बस है ये चल रही है 70 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से एक निश्चित डायरेक्शन में जिधर एरो है। उसी के पीछे ध्यान देना एक और बस है और ये बस इसी डायरेक्शन में, उसी बस की डायरेक्शन में चल रही है 60 kmph से, 60 किलोमीटर पर आवर से। अब मुझे बताइए क्या ये बस पीछे वाली आगे वाली बस को क्रॉस कर पाएगी? आप कहोगे नहीं। क्यों? क्योंकि पहले वाली सेम 70 पर चलेगी, दूसरी वाली सेम 60 पर चलेगी, तो ये दोनों एक दूसरे को क्रॉस नहीं कर पाएगी। तो इसको क्रॉस करने के लिए पीछे वाली स्पीड को कितना कम से कम अपनी स्पीड को बढ़ाना पड़ेगा। तो आप कहोगे सर जो इनके बीच का डिफरेंस है यानी 70 माइनस 60 10 किलोमीटर पर आवर, पीछे वाली स्पीड, पीछे वाली बस को स्पीड बढ़ानी पड़ेगी जिसकी वजह से ये आगे वाली को क्रॉस कर पाएगी। और यहीं से आपका रिलेटिव का कॉन्सेप्ट समझ में आपको आ गया कि जब भी आपको दो स्पीड दी रहेगी एक ही दिशा में, दोनों बस, ट्रेन, व्यक्ति, गाड़ी कोई भी है, वो एक ही डायरेक्शन में जा रहे हों, तब आप रिलेटिव स्पीड को कैसे देखोगे? तो यहां पर आप जो पहली स्पीड है उसमें से दूसरी स्पीड को माइनस करोगे, कहां पर? समान दिशा यानी कि एक जैसी दिशा में, तब आपको एक कॉन्स्ट, एक और स्पीड मिलेगी जो कि उनके बीच की रिलेटिव स्पीड है, जैसे यहां पर 10 किलोमीटर पर आवर मिली। अब इस 10 किलोमीटर पर आवर को आप यहां पर रखोगे जो कि दोनों के बीच की रिलेटिव स्पीड है। तो यहां पर आपका प्रश्न उठेगा कि सर यदि समान दिशा हो सकती है तो क्या विपरीत दिशा भी हो सकती है? बिल्कुल हो सकती है, और इसी का विपरीत कॉन्सेप्ट लग जाएगा कि हमने समान दिशा के लिए दोनों को माइनस करके पता किया कि इनके बीच में कितना रिलेटिव डिस्टेंस है स्पीड में, यानी कि कंडीशन में, डिस्टेंस शब्द गलत बोल गया, रिलेटिव स्पीड इनका कितना है, कहने का मतलब इनके बीच में गैप कितने का है। अब मैं विपरीत दिशा के लिए, विपरीत दिशा के लिए इसी का उल्टा कर देता हूं, तो आप कहोगे S1 plus S2, यानी दोनों की गति जुड़ जाएगी। तो आप कहेंगे क्यों जुड़ेगी? ध्यान दो, इस कंडीशन में जब एक स्पीड, एक ट्रेन या एक बस दूसरे बस एक ही डायरेक्शन में जा रही है, तो ये जो पीछे वाली है इसको आगे जाने में ये वाली जो बस है आगे वाली वो सपोर्ट नहीं कर रही है, वो उसका अपोज कर रही है कि मैं, तू आ गया मैं और आगे चले जाऊं, तू आ गया और मैं आगे चले जाऊं। तो इससे क्या हो रहा है, कि अपोज हो रहा है, अपोज के लिए आपने कहा कि माइनस का चिन्ह लगा दिया। अब इसके बाद में इस कंडीशन में आप देखो, इसीलिए मैं विजुअलाइज तरीके से पढ़ाने में पसंद करता हूं क्योंकि आपको चीजें समझ में आनी चाहिए, आपको गणितज्ञ नहीं बनना, आपको सिर्फ लॉजिक समझना है। तो यदि आप देखें कि विपरीत दिशा में, तो विपरीत दिशा में आप कहोगे कि सर पहली वाली और दूसरी वाली एक दूसरे की मदद कर रही है क्रॉस करने में। पहली कंडीशन में तो वो अपोज कर रही थी, यहां पर मदद कर रही है, और मदद करने के लिए पहली वाली की स्पीड में दूसरे वाली की स्पीड को हम जोड़ देंगे। समझ गए अच्छे से? बहुत अच्छे से। एक बार फाइनलाइज तरीके से मैं लिख देता हूं यहां पर और इसको पूरा मिटा दूंगा। देखो सापेक्ष गति के लिए आपको दो कंडीशन याद रखनी है, समान दिशा यानी कि एक जैसी दिशा, उसमें आपको दोनों की गति को घटा देना है एक दूसरे से, और दूसरी कंडीशन है कि आप विपरीत दिशा में होंगे तो दोनों की स्पीड को जोड़ देना है। ये अपने नोट्स में अच्छे से उतार लेना, समान दिशा और विपरीत दिशा में। तो आपको यहां से एक ही स्पीड मिलेगी और यहां से भी एक ही स्पीड मिलेगी, विपरीत दिशा के लिए भी और समान दिशा के लिए भी। जब आपको विपरीत दिशा की कंडीशन दी है तो दोनों स्पीड को जोड़ोगे तो इससे एक स्पीड मिलेगी, समान दिशा में दो स्पीड को घटाओगे तो एक स्पीड मिलेगी। इसको आप कहां पर रखोगे? इसको आप रखोगे speed equals to distance upon time में। चलो भाई अब ये क्वेश्चन करते हैं और मैं इसको भी अब मिटा रहा हूं क्योंकि सापेक्ष गति का कंडीशन मैंने आपको समझा दिया। दो स्थानों के बीच की दूरी 400 किलोमीटर है, ये ए स्थान है, ये बी स्थान है और इनके बीच की दूरी 400 किलोमीटर है। एक रेलगाड़ी, दो, दो रेलगाड़ियां स्थानों से 45 किलोमीटर प्रति घंटे, तो ए से चली ये 45 किलोमीटर पर आवर के हिसाब से, और 35 किलोमीटर से दूसरी वाली चली दूसरी विपरीत दिशा में, तो 35 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से। अब ये कौन सी दिशा है? तो आप बोलोगे सर ये विपरीत दिशा है, और कॉन्सेप्ट क्या पूछा, कितने घंटे में? हम तो सर जानते हैं S is equals to D upon T। तो हम क्या करें? तो हम ये करें कि S विपरीत दिशा में होने की वजह से S1 plus S2 हो जाएगा, डिस्टेंस की जगह डिस्टेंस और time की जगह time रख देंगे ओनली। चलो भाई सॉल्व करते हैं इसको। डिस्टेंस कितनी है? तो आप बोलोगे सर इनके बीच की दूरी 400 किलोमीटर है। समय आपसे पूछा जा रहा है, यहां पर S1 और S2 की जगह पर हम 45 प्लस 35 रख देंगे, यानी 35, ठीक है, 45 प्लस 35 आपने इसमें रख दिया। अब यहां पर भी गलती हो सकती है, इसको भी ध्यान दे देना।
मात्रक का खेल शुरू से ही इंपॉर्टेंस रखता है। इस 400 का मात्रक क्या है? तो आप कहोगे सर बड़ा मात्रक है किलोमीटर। इस 45 और 35 का मात्रक क्या है? आप कहोगे सर बड़ा मात्रक किलोमीटर प्रति घंटा, किलोमीटर प्रति घंटा। तो गलती आपसे नहीं होगी क्योंकि दोनों के मात्रक दूरी और चाल के समान है। अपने आप समय किसमें आ जाएगा? घंटे में, बड़े मात्रक में। तो यहां पर इन दोनों को मैंने जोड़ा तो पांच और पांच दस, चार और तीन सात और एक आठ, बराबर में चार सौ बटा में टी। कैंसिल करा, जीरो से जीरो, आठा पंजे चालीस, तो टी बराबर में पांच घंटा इसका क्या आ जाएगा answer? Option A is right answer. समझ गए? देखो पहला तो चीज आपको रिलेटिव स्पीड समझनी है, हो गया। विपरीत दिशा जोड़ दो, समान दिशा घटा दो, नंबर दो। फिर आपको मात्रक को समझना है, यदि पूरे इक्वेशन में मात्रक समान है तो कोई दिक्कत नहीं, और असमान है तो पहले समान कर दो, ठीक है। आगे एक क्वेश्चन करवाता हूं फिर पानी पीऊंगा। दो स्टेशनों के बीच की दूरी पंद्रह सौ पंचानवे किलोमीटर है। चलो भाई डिस्टेंस मिल गई। दो स्टेशनों से एक दूसरे की ओर दो रेलगाड़ियां 70 किलोमीटर प्रति घंटे और 75 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चलती है, तो कितने घंटे में वे एक दूसरे को मिल जाएंगी? सीधी सी बात है, दो स्पीड दी है, एक दूसरे की तरफ जा रही है, ये बोला है, तो हम करेंगे sir S equals to D upon T. अब यहां पर डिस्टेंस कितनी दी है, तो आप कहोगे सर पंद्रह सौ पंचानवे, फिफ्टीन नाइनटी फाइव। प्रश्न पूछा कितने घंटे लगेंगे, सर समय पूछ रहा है। चाल कितनी है, दो है, सत्तर और पिचहत्तर, किस दिशा में, एक दूसरे की ओर यानी विपरीत दिशा में, तो हम यहां पर सत्तर और पिचहत्तर को जोड़ देंगे। नंबर दो स्टेप, पंद्रह सौ पंचानवे का मात्रक क्या है, बड़ा, सत्तर और पिचहत्तर का मात्रक क्या है, किलोमीटर प्रति घंटा, किलोमीटर प्रति घंटा बड़ा, तो आंसर अपने आप ही बराबर सही आ जाएगा। तो यहां पर आपको इसको सॉल्व कर देना है, पांच जुड़ जाएगा और सात और सात हो गया चौदह, बराबर में इतना हो गया ये पंद्रह सौ पंचानवे बटा में हो गया टी, टी बराबर में पंद्रह सौ पंचानवे बटा में एक सौ पैंतालीस। तो भाई किससे काटें, किससे काटें ताकि ये कट जाए पूरा का पूरा, ठीक है। तो इसको सबसे पहले तो हम पांच से काट के छोटा करें, पांच दूनी दस, चार बच गया, चार यानी पांच नाम पैंतालीस। तो ये उनतीस अभाज्य संख्या की वजह से गड़बड़ कर रहा था। फिर हम इसको काट देंगे तो पांच तिया पंद्रह, पांच एकम पांच, ठीक है, पांच तिया पंद्रह, पांच एकम पांच, पांच नाम पैंतालीस। अब आपको इसको फिर काटना है, तो आप इसको कितनी बार काटें ताकि ये पूरा कट जाए, तो 9 से एग्जैक्ट आंसर आना तो चाहिए। 29 से कम 29 कट गया, बच गया 2, 2 बचा तो फिर ये 29 बन गया, 29 से कम 29, तो ये आंसर आ गया 11 घंटे। Option B is the right answer. Process समझ गए। अब हम तेजी से देखो, किसी कॉन्सेप्ट को समझाने में मुझे समय लगता है और वो इसलिए ताकि आप शांति से समझ सकें, अच्छे से समझ सके। उसके बाद तो क्वेश्चनों को हम उड़ा देंगे। दो बसें दो स्थानों जिनके बीच की दूरी 148 किलोमीटर है से एक दूसरे के विपरीत दिशा में एक दूसरे की ओर 35 और 39 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से बढ़ती हैं। कितने घंटों के बाद दोनों एक दूसरे से मिल जाएंगी? चलो भाई, अब तो मैं बहुत तेजी से करवा दूंगा। 148 दूरी बड़े मात्रक में कितने घंटों के बाद पूछेगा तो टी निकालना है। दो गति कौन सी है? 35 प्लस उनचालीस। तो बोले सर प्लस क्यों लगाया, अभी तक समझा दिया, विपरीत दिशा है। 9 और 5 14 की 4 हासिल का 1, 3 और 3 6 और 1 7 बराबर में 148 अपॉन टी। कैंसिल करेंगे, ये देखो 4, ये 8, ये 7, ये 14, 74 का डबल 148, टी इक्वल्स टू 2 घंटा इसका क्या आ जाएगा answer. Option C is the right answer. आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। मैं क्वेश्चन ज्यादा से ज्यादा इसलिए लेके आता हूं ताकि आप लोगों को चीजें समझ में आ सके। न्यू कॉन्सेप्ट, तो आप बोलोगे सर ये न्यू कॉन्सेप्ट आपने ऐसे एज it is क्यों लिख दिया, एकदम से क्यों लिख दिया? क्योंकि क्वेश्चन में बदलाव आ गया है। अभी तक हम सापेक्ष गति के सीधे सीधे क्वेश्चन पढ़ रहे थे, अभी यहाँ पर एक बदलाव आ गया है, उस बदलाव को हमें समझना है। फिर मैं इसका बेसिक बताऊंगा, यानी पहले तो मैं ट्रिक बताता हूं ताकि उन लोगों को थोड़ी शांति मिल जाए जो ये सोचते हैं बस 2 सेकंड में सर क्वेश्चन खत्म हो जाए, हमारा तो पिंड छूटा उससे। लेकिन ऐसे क्वेश्चन आपको बाद में दिक्कत देते हैं जो ट्रिक के माध्यम से होते हैं और कभी-कभी बेसिक से आ जाते हैं। चलो, तो पहले तो हर बार की तरह इस न्यू कॉन्सेप्ट का मैं ट्रिक बता देता हूं, फिर मैं आपको इसका शांति से बेसिक समझाऊंगा। क्या है, अपनी वास्तविक चाल के पांच बटा छह चाल से चलकर एक रेलगाड़ी 10 मिनट देर से अपने गंतव्य स्थान पर पहुंचती है। गंतव्य स्थान का मतलब जहां उसे वास्तविकता में पहुंचना चाहिए उस जगह। वास्तविक चाल से अपनी यात्रा वह कितनी देर में तय करेगी? फिर से समझ लो, अपनी वास्तविक चाल के पांच बटा छह चाल से चल रही, मतलब जितने पे वो चलती थी उतने पे नहीं चल रही, वो उसका पांच बटा छह चाल से चल रही है और 10 मिनट देर से पहुंच रही है। ये भी बात समझ।
तो वास्तविक चाल से यदि वह चलती है तो कितनी देर लेती है? क्वेश्चन पढ़ोगे तो तीन बार तो दिमाग घूम जाएगा। मैं शांति से समझाऊंगा, फिर आखिरी में समझ में आ जाएगा। पहले तो ट्रिक समझ लो। ये दिया है रेशो, तो इस रेशो में जो ऊपर है उसको ऊपर रख देना, नीचे क्या करना, तो नीचे बड़े नंबर में से छोटा नंबर घटा देना और मल्टीप्लाई कर देना जितने से देर या जल्दी होती है। तो यहां पर 10 मिनट की देर बोली है, इसको 10 से गुणा कर दिया तो ये आ गया पांच बटा एक गुणा में ये है 10, और 5 और 10 को गुणा करो तो 50 मिनट, और 50 मिनट कहीं दिख रहा है क्या? दिख तो रहा है। Option A is the right answer. समझ गए? आप बोलो सर ये जादू मंत्र आपने ऐसे ही कर दिया, अगले क्वेश्चन में करके बताओ, फिर से समझ लो, अगला क्वेश्चन भी करवा देता हूँ, फिर ट्रिक बता, मतलब बेसिक बता दूंगा, फिर चिंता मत करना, ध्यान देते हैं, अब ज्यादा मत पलट जाना। हाँ ठीक है। एक छात्रा अपनी वास्तविक चाल से सात बटा छह चाल चलकर स्कूल 26 मिनट पहले पहुंच जाती है। पिछली बार क्या हुआ था, 10 मिनट देर, इस बार 26 मिनट पहले पहुंच गई। यदि वह वास्तविक चाल से चले तो कितने समय में पहुंच जाएगी? मैंने अब भी आपको क्या बताया, अनुपात, ये रहा अनुपात, इस अनुपात में जो ऊपर है उसको ऊपर ही रखते हैं, नीचे बड़े में से छोटा क्या कर दीजिए, घटा दीजिए, और घटाने के बाद में जितने मिनट की देरी या जल्दी होती है उसको गुणा कर दीजिए। तो सात बटा एक गुणा में छब्बीस, सात छह बयालीस की दो हासिल का चार, सात दूनी चौदह और चार अठारह, वन एटी टू मिनट कहीं दिख रहा है क्या? ऑब्वियसली ऑप्शन बी पे दिख रहा है। तो अब आप समझ गए होंगे कि क्वेश्चन के आंसर तो आ रहे हैं, लेकिन ये हो कैसे रहा है। यदि इसके जानने की इच्छा है तो एक्सप्लेनेशन देखना, वरना ऐसे आप क्या करते हो वैसे करते हैं, ठक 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 ठक, दस सेकेंड, बीस सेकेंड, पचास सेकेंड, वो सुविधा तो यूट्यूब पे अवेलेबल ही है। तो भाई हम ये बता देते हैं कि ये कर कैसे रहा हूं मैं। ओके, तो यहां पर मैं आपको बेसिक से समझाऊंगा सबसे पहले, और इसको, इसको ध्यान देना, ये इसको अपने नजर में उतार लो या कॉपी में उतार लो कि मैं यहाँ क्या कर रहा हूं, क्योंकि यही का यही चीज मैं अभी लेके आने वाला हूं। ऊपर पांच है, अनुपात का पांच, नीचे दोनों अनुपात को घटा दिया और दस गुणा कर दिया। इससे मुझे पता चल गया वास्तविक चाल से चलेगा तो कितनी देर में, यानी कि मुझे यहां पर निकालना क्या है हर बार, वास्तविक समय। वास्तविक चाल से चलेगा तो वास्तविक समय लेगा। ओके, अब मैं इसको मिटा रहा हूं। अब मिटा करके मैं इसका बेसिक क्वेश्चन आपको समझाने वाला हूं। ओके, पानी।
ओके, ध्यान देना कि ये किसी का घर है और ये उसका ऑफिस, ताकि ये डिफरेंस दिखाई दे इसलिए मैंने एक माला और बढ़ा दिया। तो ये घर है और ये उसका ऑफिस है। ध्यान देना, एक व्यक्ति सुबह आठ बजे घर से निकला तो ऑफिस पहुंच गया सवा आठ बजे। ध्यान देना, कॉन्सेप्ट को समझना। एक व्यक्ति घर से आठ बजे निकला तो सवा आठ बजे ऑफिस पहुंच गया। इसका मतलब कि रोज वो आठ बजे निकलता है और सवा आठ बजे यदि पहुंच जाता है तो इसका मतलब ये है रोज वो एक निश्चित चाल से चलता है, एक जैसी स्पीड से चलता है, तभी तो एक आठ बजे एग्जैक्ट time पे निकलता है और रोज एग्जैक्ट time पे पहुंच जाता है। अब मेरी बात समझना कि यदि वो आठ बजे अपने घर से निकला लेकिन आज वो धीमा चल रहा है, समझना आज वो धीमा चल रहा है और उसे 10 मिनट, या मैं इसको सरल करने के लिए कहता हूं कि उसको इस कंडीशन में 5 मिनट की क्या हो गई देरी, क्योंकि वो धीमा चल रहा है, धीमा चलने पर उसे देरी लगेगी 5 मिनट की। तो मुझे बताइए कि ये 5 मिनट मैं इस आठ बजकर पंद्रह मिनट में जोड़ूंगा या घटाऊंगा? तो आप विचार करेंगे कि सर इसको देरी हो रही है और आठ बजकर पंद्रह मिनट पे ये रोज पहुंच जाता, देरी हो रही तो सर जोड़ दो। इसका मतलब कि दूसरे दिन वो आठ बजकर बीस मिनट पर पहुंचेगा, क्योंकि तुमने इसमें पांच मिनट को क्या करा है, प्लस किया है। इसका मतलब देरी होने पर आप जो वास्तविक समय है उसमें प्लस करते हो। अब अगली कंडीशन, यदि वो आठ बजे घर से निकला और आज वो थोड़ा तेज चला, जल्दी जल्दी चला, और यदि वो पांच मिनट जल्दी पहुंच गया, क्योंकि वो तेज चलेगा तो ऑब्वियसली वो जल्दी पहुंचेगा, और यदि वो पांच मिनट जल्दी पहुंच गया तो इस आठ पंद्रह में मैं जोड़ूं या घटाऊं? तो आप कहेंगे सर आठ पंद्रह पे वो पहुंचता था और आज जल्दी आ गया है, सर एक काम करो ये आठ बजकर दस मिनट पे पहुंच जाएगा, इसमें से पांच घटा दो क्योंकि वो जल्दी पहुंच गया है। अब ध्यान देना, देरी होने पर और जल, देरी होने पर और जल्दी पहुंचने पर क्या हो रहा है ये समझ गए आप। यदि वो देरी हो रही है उसको तो वो पांच मिनट जोड़ रहा है, और यदि उसको जल्दी पहुंच रहा है तो वो पांच मिनट घटा रहा है। ये कॉमन सेंस की बात आपको समझ में आ गई। ये समझाना इसलिए जरूरी था क्योंकि मैं आपको एक कॉन्सेप्ट बताने वाला हूं कि कब जोड़ेंगे कब घटाएंगे। अब हम बढ़ते हैं आगे। ये बताओ कि पहली कंडीशन, दूसरी कंडीशन और तीसरी कंडीशन में क्या घर और ऑफिस के बीच की दूरी समान थी? तो आप कहोगे हाँ सर हंड्रेड परसेंट ये समान थी।
तो इसका मतलब क्या हुआ सर, Distance कांस्टेंट है। सर जैसे ही आपने कहा कि Distance कांस्टेंट है, सर मुझे कॉन्सेप्ट ध्यान में आया, और वो कॉन्सेप्ट क्या है कि सर कल ही आपने पढ़ाया था कि Distance यदि कांस्टेंट होती है तो कॉन्सेप्ट S1 T1 बराबर S2 T2 इस्तेमाल किया जाता है। ये कल की बात है, S1 T1 बराबर S2 T2। यहां पर S1 क्या है, तो यहां पर S1 जो है पहली चाल, T1 पहला समय, दूसरा S2 दूसरी चाल और T2 दूसरा समय। अब इसमें से S1 को मैं वास्तविक चाल कहूंगा और T1 को मैं वास्तविक क्या कहूंगा, समय। समझ गए इस बात को अच्छे से समझ गए कि मैंने S1 को वास्तविक चाल माना और T1 को वास्तविक समय। अब मैं इस क्वेश्चन को आगे बढ़ा रहा हूं इसी बेसिस पर, ठीक है, ताकि मैं आपको कॉन्सेप्ट समझा सकूं। ये तो पूरा मुद्दा इस बात का था, वरना तो क्वेश्चन हो ही गया था। इतनी देर में तो बहुत सारे लोगों का पेशेंस ही टूट जाएगा, बोले जान दो सर हम तो ऐसे ही कर लेंगे जैसे आपने बता दिया। ठीक है, कर सकते हो, लेकिन मेरा काम है मैं कर रहा हूं। अब ध्यान देना, मैंने कॉन्सेप्ट रखा S into T बराबर S into T. अब इसमें मैंने क्या माना, ध्यान देना, पहली वाली चाल को मैंने वास्तविक चाल और पहले वाले समय को मैंने वास्तविक समय माना था क्योंकि दूरी समान है। तो यहां पर मैंने कहा कि S और T को एज it is मैंने लिख दिया। अब ध्यान देना, ये जो दूसरी चाल है अपनी वास्तविक चाल का पांच बटा छह, ये शब्द चाल है, चाल से चलकर, यानी कि सर जो दूसरी वाली चाल है, ध्यान देना, जो दूसरी वाली चाल है ना सर, ये वाली, ये पहली वाली चाल का फाइव बाय सिक्स है, ये प्रश्न में लिखा हुआ है, समझ गए आप लोग, फाइव बाय सिक्स है। तो यहां पर मैंने क्या करा कि यहां पर S2 की जगह पर, इस S2 यानी इसकी जगह पर ये पूरा का पूरा रख दिया, तो यहां पर आ गया फाइव बाय सिक्स इंटू S। और T के साथ में अब मैं क्या करूंगा, तो ध्यान देना, एक रेलगाड़ी 10 मिनट देरी से पहुंचती है। तो अभी मैंने बताया यदि किसी व्यक्ति को देर होती है तो वो व्यक्ति देरी में हम जोड़ते हैं कि घटाते हैं, तो आप बोलोगे सर देरी में जोड़ते हैं। तो ध्यान दो, वास्तविक समय टी में मैं 10 मिनट को क्या कर दूंगा, जोड़ दूंगा। तो इस प्रकार से मेरे पास ये इक्वेशन आ गई। अब मैं थोड़ा गणित कर रहा हूं, ये s ये s से कैंसिल हो गया, दोनों बराबर एक तरफ थे, यहां पर बच गया t, यहां पर बच गया पांच बटा छह और ब्रैकेट में t plus ten. अब मैं इसको सॉल्व कर रहा हूं, t इक्वल, ये देखो सिक्स, ये वाला जो सिक्स है इसको मैं इस तरफ ले गया तो ये हो गया सिक्स टी और ये हो गया फाइव टी प्लस टेन। अब इसको मैं आगे बढ़ा रहा हूं, है ना, थोड़ा सा लंबा इसलिए जाएगा क्योंकि हम बेसिक से सीख रहे हैं, रेशो से सिखाता तो आप समझ तो जाते, लेकिन फिर आपको फिर वही वाली बात आती है कि सर फिर अब रेशो ये कैसे पांच हो गया और ये कैसे छह हो गया, समझा करो। तो यहाँ पर अब मैं इसको बेसिक से समझा रहा हूँ, सिक्स टी बराबर में अब ये पांच अंदर गुणा हो जाएगा तो ये हो गया पांच टी प्लस में पांच गुणा में पांच गुणा में दस एक सेकेंड, पांच गुणा में ये हो गया दस। अब मैंने क्या करा, यहाँ पर थोड़ा सा जगह, हाँ थोड़ा बड़ा भी हो गया वो, तो यहाँ पर अब t वाली राशि को एक तरफ यानी इस तरफ ले आता हूं, तो ये हो गया six t minus five t equals to five into ten. अब देखो छह टी में से पांच टी को आप क्या कर सकते हो, घटा सकते हो, या यहाँ पर मेरे को कॉन्सेप्ट क्योंकि बनाना है तो मैं यहाँ पर टी कॉमन ले रहा हूं, तो six minus five equals to five into ten. अब क्या कर रहा हूं, यहां ध्यान देना, यहां से कॉन्सेप्ट बन जाएगा। टी बराबर में पांच ऊपर गया ये वाला, ये बटे में आ जाएगा सिक्स माइनस फाइव और गुणा में आ गया टेन। जरा देखो तो क्या मैंने ऐसा कुछ पहले भी लिखा था? बोले हाँ सर आपने यही का यही तो पहले लिखा था कि sir t equals to five upon six minus five into ten, सबसे पहले आपने यही लिखा था और आपने कहा था कि ये जो रेशो है ना फाइव बाई सिक्स, इसमें पांच को ऊपर आने दो, दोनों अनुपातों को नीचे घटा दो और जितने से भी देरी या जल्दी हुई है उतने को गुणा कर दो। तो हर बार यही करना है। तो बोले सर इतनी कहानी क्यों सुनाई? देखो भाई मेरी बात को समझना अच्छे से, यदि समझ सकते हो तो। यदि मैं इसको थोड़ा छोटा कर दूं तो मेरी बात को मैं समझाने की कोशिश करता हूं। हाँ ठीक है, अब मेरी बात को थोड़ा ध्यान से समझना कि मैंने यहाँ पर ये जो पूरा कुछ किया है, इस पूरे कुछ में आप कहोगे सर हमने तो कुछ जगह पर यह भी देखा है कि यहाँ पर वो पांच एस वन को मानता है, फिर छह एस टू को मान लेता है। बिल्कुल सही बात है, लेकिन यहाँ पर जब आप बेसिक करोगे और आपको खुद जोड़ना और घटाना होगा तब आप कंफ्यूज हो जाओगे। इसीलिए मेरी बात को ध्यान से समझना कि यहाँ पर जो कंफ्यूजन होता है वो इसी वजह से होता है। आपको जब आप आगे बिना बेसिक के जाते हो तो बेसिक नहीं होता, आगे के क्वेश्चन आते हैं कि ये ऐसा हो रहा है वो वैसा हो रहा है, आप कंफ्यूज हो जाते हो। यहाँ तो थोड़ा बहुत आ जाएगा कि पांच रख दो छह रख दो, लेकिन ये जो जोड़ना घटाना था इसलिए मैंने ये पूरी कहानी सुनाई आपको कि कब आप जोड़ोगे, कब आप घटाओगे, कब कौन सा कॉन्सेप्ट लगेगा, तो बड़े क्वेश्चन आपसे आसानी से हो पाएंगे। समझ गए होगे कि मैंने ऐसा क्यों करा, वरना तो मैं ये भी कर सकता था कि यहाँ पर पांच रखता, इसके साथ दस जोड़ देता, उसके साथ दस घटा देता, तो उससे क्या है गड़बड़ हो जाती है, मजा नहीं आता। आ रहा है समझ में? आपको मजा नहीं आएगा। चलो भाई अब मैं फटाफट ये भी समझा देता हूं कि ये वाला क्वेश्चन कैसे हुआ था, मेरे को करने की आवश्यकता है क्या इसको? बिल्कुल नहीं है। आप बोलोगे सर ये देखो अनुपात कितना है, सात अनुपात छह, सर ऊपर वाला सात ऊपर आएगा, हमेशा अनुपात में ये ऊपर आएगा, नीचे क्या हो जाएगा, दोनों अनुपात हम घटा देंगे और गुणा किससे कर देंगे, देरी या जल्दी से। ये मैंने आपको समझा दिया।
नेक्स्ट क्वेश्चन भी इसी प्रकार का है कि एक आदमी अपनी वास्तविक चाल से तीन बटा पांच चलकर चालीस मिनट देर से अपने कार्यालय पहुंचता है। ठीक है भाई, मुझे अनुपात मिल गया और 40 मिनट का क्या मिल रहा है मुझे, देर से। तो वास्तविक चाल से चले तो कितने समय में पहुंच जाएगा। तो मेरे को अभी क्या सिखाया गया कि अनुपात क्या है, तीन बटा पांच। ऊपर वाला अनुपात हमेशा ऊपर आएगा, दोनों अनुपात नीचे घट जाएंगे। तो ये फाइव माइनस थ्री और ये मल्टीप्लाई हो गया इसमें 40 मिनट यानी कि 40, सो दैट थ्री बाय ये हो गया टू मल्टीप्लाइड में 40, ये दो से ये हो गया 20 और ये आ गया बीस तिया साठ, sixty minute is the right answer, option A is right answer. समझ गए? अंतिम प्रश्न इस पर आधारित और करवा देता हूं, शायद अंतिम ही होना चाहिए, ध्यान देते हैं। एक रेलगाड़ी अपनी सामान्य चाल के सात बटा ग्यारह चाल से चलकर किसी स्थान पर बाईस घंटे लेट पहुंचती है। ठीक है, यदि रेलगाड़ी अपनी सामान्य चाल से चले तो कितने समय में पहुंच जाएगी। तो यहां पर ध्यान देना, सात ऊपर आ जाएगा, सात में से चार, ग्यारह में से सात गया तो चार बच गया, मैंने इस बार और तेज कर दिया और यहां पर आ जाएगा बाईस। तो इस प्रकार से इसको सॉल्व कर लेते हैं, काटा पीटी मचा दो तो यहाँ पर आ गया ये दो, यहाँ पर आ गया ये ग्यारह, ग्यारह सत्ते सतहत्तर, सतहत्तर से क्या कर देना, दो को डिवाइड कर देना, सत्तर का आधा होता है पैंतीस और सात का आधा तीन दशमलव पांच। तो मैं इसको कैसे कर रहा हूं ये समझा देता हूं। ये देखो आधा करने का तरीका क्या है, इसको सत्तर प्लस सात बटा में दो लिख दो, है ना, कहाँ दो दूनी चार, दो तीन अच्छे करोगे, सत्तर का आधा कितना होता है पैंतीस प्लस सात का आधा कितना होता है तीन दशमलव पांच, पैंतीस और तीन अड़तीस, thirty eight point five, thirty eight point five घंटे, option A is the right answer. समझ गए होगे आप बहुत बढ़िया तरीके से। इस वीडियो का लास्ट कॉन्सेप्ट मैं करवा रहा हूं और एक और बच गया, चलो एक और करवा देते हैं। एक आदमी जब अपनी सामान्य चाल से नौ बटा ग्यारह चाल से चलता है तो वह चौवालीस मिनट देरी से कार्यालय पहुंचता है, तो उसके कार्यालय जाने का सामान्य सा समय क्या है। मैं नहीं करता, आप कर लेना और कमेंट करना कि सर ये इसका आंसर आएगा। ठीक है, तो मुझे लगता है कि आप बहुत जल्दी इसको कर लोगे। आगे बढ़ते हैं। अब ये मैंने आपको करने को दे दिया, अब ये आया न्यू कॉन्सेप्ट। यहाँ पर मैंने न्यू कॉन्सेप्ट क्या है लिखे नहीं, ये जो न्यू कॉन्सेप्ट है ये जो न्यू कॉन्सेप्ट है ये स्पेशल क्वेश्चन है। स्पेशल मतलब आएगा तो ऐसे ही आएगा। पिछले वाला जो क्वेश्चन था उसमें बेसिक से भी क्वेश्चन बनते हैं कि कब जोड़ो कब घटाओ, कोई ट्रेन देर से चल रही है फिर कोई ट्रेन जल्दी चल रही है, तो आपको कॉन्सेप्ट को विचार करना पड़ेगा क्योंकि जब लेंथी क्वेश्चन होंगे तो ये छोटी छोटी चीजें मिलेंगी। लेकिन ये जो क्वेश्चन है ये एकदम पेटेंट क्वेश्चन है, आएगा तो ऐसे ही आएगा और इसके लिए मैं आपको सीधे कॉन्सेप्ट बता दूंगा, ठीक है। क्या प्रश्न है कि ए अपने घर से अपने विद्यालय तीन किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से जाने पर पांच मिनट देर से पहुंचता है। यदि वह चार किलोमीटर प्रति घंटे से चले तो विद्यालय के समय से पांच मिनट पहले पहुंच जाता है, तो उसके घर से विद्यालय की दूरी कितनी है। क्वेश्चन को समझ लिया होगा और नहीं समझा तो मैं समझा देता हूं कि एक व्यक्ति है, वो ए अब एक व्यक्ति है वो अपने घर से निकलता है, जब उसकी गति तीन किलोमीटर प्रति घंटा होती है तो वो पांच मिनट देर से पहुंचता है। लेकिन यदि वही व्यक्ति चार किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चलेगा तो वो पांच मिनट पहले पहुंच जाएगा। तो अब इस प्रकार के क्वेश्चन में आपको हंड्रेड एंड हंड्रेड परसेंट वो विद्यालय के दूरी यानी कि दूरी पे क्वेश्चन क्वेश्चन बनेगा, डिस्टेंस पूछेगा। एक चाल एक देरी, एक चाल एक जल्दी, इस तरीके से आपको डिस्टेंस पूछेगा। अब ये करना कैसे है, बड़ा इजी है, पहले समझ लो। देखो चाल कौन कौन सी दी है आपको, चाल दी है तीन किलोमीटर और चार किलोमीटर प्रति घंटा, ये तो समझ गए। तो आप क्या करो, ध्यान देना, यहां पर दोनों चाल को गुणा कर दो, मैं कॉन्सेप्ट याद करवा दूंगा लेकिन समझो, दोनों चाल को ऊपर गुणा कर दो, दोनों चाल को नीचे जोड़ दो, ये बेसिक कॉन्सेप्ट है। मल्टीप्लाइड में जितने से देरी हुई, ये देखो पांच मिनट की देरी, और जितने से जल्दी यानी पहले पहुंच गया ये पांच मिनट, इन दोनों जल्दी और देरी को जोड़ दो और डिवाइड कर दो इसको 60 से। तो मैं इसका कारण भी बता देता हूं 60 से क्यों, क्योंकि देखो चार किलोमीटर प्रति घंटा तीन किलोमीटर प्रति घंटा बड़े मात्रक में है, पांच मिनट पांच मिनट छोटे मात्रक में है, तो इसको बराबर करना पड़ेगा। तो आपने मिनट को घंटे में बदलने के लिए 60 से डिवाइड कर दिया, कौन सी चीज कैसे आई ये समझा दिया। अब इसी चीज को मैं सॉल्व कर देता हूं, तो यहां पर आ जाएगा चार तिया बारह बटा में चार और तीन सात गुणा में पच्चम पच्चीस बटा में साठ। अब इसको सॉल्व कर देते हैं काटा पीटी करके, बारह पंजे साठ पच्चम पच्चीस पांच बटा सात।
यहां पर कुछ मुझसे गलती हुई है क्या, या ऑप्शन में ही गलती है, ठीक है। तो यहां पर चालों का गुणनफल चालों का योग बटे में समय अंतराल का योग 60। अब मैं इस क्वेश्चन, इस कॉन्सेप्ट को लिख के बता देता हूं आपको। देखो सिर्फ लिख इसलिए रहा हूं ताकि आप भी समझ सको कि ये अच्छा ऐसे करा है क्या। चालों का गुणनफल बटा में, हिंदी में थोड़ा समझना, चालों का अच्छा यहां पर मेरे से गलती हुई है, ध्यान देना है, इसको मैं गलती को सुधार लेता हूं अपनी। यहां पर, यहां मेरे से गलती हो गई है, तो इस कॉन्सेप्ट को मैं सुधार लेता हूं थोड़ा सा। यहां पर आ जाएगा चालों का अंतर फोर बाय थ्री, तो जिसकी वजह से यहाँ पर मैं जो, मुझको जो गलती लग रही थी लगभग, यहाँ पर ये आ जाएगा वन, ठीक है। तो ये फोर में से थ्री गया तो वन। चालों का गुणनफल बटा में चालों का अंतर गुणा में, ये देखो ये हमने क्या करा था, तो इसको मैं लिख रहा हूं समय अंतराल का योग और बटा में सौ। अरे बोले सर दिमाग के ऊपर चला जाएगा इतना बड़ा कॉन्सेप्ट, इसीलिए तो पहले करके बता दिया, घबराना नहीं है, बस मैं आपको लिख के इसलिए बताया ताकि आप कंफ्यूज ना हो कि अरे सर ये क्या क्या कर दिया, कहाँ गुणा कहाँ क्या, तो लिख के बता दिया। चालों का आपको गुणा करना है बटा में चालों का आपको क्या रखना है, अंतर। देखो अब इसको फिर से हम अपन सॉल्व करेंगे तो इसका आंसर एग्जैक्ट आ जाएगा। चालों का आपने गुणा करा, ऊपर किया बारह, चालों का अंतर एक, दोनों समय ये देखो यहाँ क्या लिखा मैंने, समय अंतराल का योग। समय अंतराल मतलब पहले का समय अंतराल देरी का है, दूसरे का जल्दी का है, तो उनका योग करना है, जल्दी और देरी को जोड़ना है। ये दस और बटा में साठ, तो बारह पंजे साठ, पांच से डिवाइड कर दिया तो दो, है ना, पांच दूनी दस, two kilometre is the right answer. उम्मीद करता हूं समझ गए होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन भी करवा दूंगा, घबराना नहीं इसको देख करके। फिर से समझ लो, चालों का गुणा करना, चालों का अंतर नीचे रखना, गुणा क्या करना, जितने से देरी और जितने से जल्दी, उसको हम कहेंगे समय अंतराल का योग, और बटा में साठ से डिवाइड कर देना, यूं फटाक से आंसर आ जाएगा। ओके, क्योंकि सीधा सीधा क्वेश्चन है एकदम, यही आता है इसी वजह से। एक बस जब 40 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से, है ना, एक बस जब 40 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से दूसरे शहर को जाती है तो 10 मिनट बाद पहुंचती है, यानी देरी से। लेकिन जब 50 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से जाती है तो 5 मिनट पहले पहुंच जाती है। दो चीजें दी हैं, दो चाल और देरी और जल्दी, या जल्दी और देरी, जो भी दिया है। तो शहरों के बीच की दूरी क्या है, तो मैंने अब भी बताया आपको, डिस्टेंस निकालना है। दोनों चाल 40 किलोमीटर और 50 किलोमीटर प्रति घंटे को आपको क्या करना है, गुणा। तो 40 गुणा 50 बटा में दोनों को क्या कर देना है, घटा देना है।
गुणा में दोनों समय अंतराल, कहाँ गए समय अंतराल, 10 मिनट और ये 5 मिनट, तो इनको आपको क्या करना है, जोड़ देना है। तो 10 और ये 5 को आपने जोड़ दिया और डिवाइड कर दिया इसको 60 से बराबर करने के लिए, किलोमीटर पर आवर और किलोमीटर पर आवर और आवर को, तो ये जुड़ जाएगा, ये गुणा हो जाएगा, बटे में क्या बचेगा 10, गुणा में यहाँ पर क्या बचा 15, ये क्या बचा 60। तो चलो भाई 15 चौक 60 और 4 से ये कितनी बार 10 बार, और 10 से ये 10 कैंसिल, तो आंसर आ गया D equals to 50 kilometre. A option is the right answer. Okay, उम्मीद करता हूं समझ गए होंगे। एक आध क्वेश्चन और बचा हो तो ठीक है। शहर की दूरी कितनी है, चलो एक क्वेश्चन और कर लेते हैं कि एक लड़का जब 16 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से साइकिल चलाकर शहर जाता है तो 20 मिनट देरी से पहुंच जाता है। ठीक है, देरी दे दी आपको, 16 किलोमीटर पहली चाल दे दी, लेकिन जब 20 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से जाता है तब 4 मिनट जल्दी पहुंच जाता है। तो शहर की दूरी कितनी है, Distance, फिर से वही वाली बात है, Distance सर फटाफट करूंगा, 16 और 20 तो गति है, और नीचे दोनों को घटा दूंगा तो कितना आ गया 4, 20 में से 16 गया 4, गुणा में सर दोनों समय 20 और 4 24 मिनट को मैं जोड़ दूंगा और बटा में 60 लिख दूंगा। कैसे हुआ समझ में आ गया होगा, 20 तिया साठ, 3 आठू चौबीस, 4 दूनी आठ, सोलह दूनी बत्तीस kilometre, 32 kilometre. C option is the right answer. उम्मीद करता हूं प्रोसेस अच्छे से समझ गए कि यह क्वेश्चन हुआ कैसे है। अंतिम प्रश्न था ये इस वीडियो का, क्योंकि नेक्स्ट जो क्वेश्चन आएगा यहां पर एक बज गया आपके लिए, किस्मत आपकी अच्छी। गंतव्य स्थान की दूरी कितनी है, दूरी पे प्रश्न है 40 किलोमीटर 12 मिनट, 30 किलोमीटर 4 मिनट, दूरी बता देना आपने। इसके बाद का नेक्स्ट क्वेश्चन में देख लेता हूं। यस, ये जो क्वेश्चन आया है मजा आ जाएगा आपको यदि इस वीडियो को यहां तक देखा है तो हंड्रेड एंड हंड्रेड परसेंट बोल रहा हूं, ये क्वेश्चन में मजा आ जाएगा। एक बार ट्राई करके देखना, और नहीं तो मैं अगले वीडियो में इसको नहीं लेने वाला हूं, क्योंकि इसी के बीच में मैं, मैं रेलगाड़ी का चैप्टर चालू करने वाला हूं। उसके बाद में मैं ये गत, ये वाला चैप्टर यानी कि इस चैप्टर को मैं आगे बढ़ाऊंगा। तो मैं ऐसा क्यों करूंगा, क्योंकि अब जो क्वेश्चन आएंगे वो मिला जुला करके रेलगाड़ी और Speed And Distance और रिलेटिव Speed सबके मिला के आएंगे, इसीलिए मुझे पहले रेलगाड़ी का सेगमेंट कंप्लीट करवाना पड़ेगा। तो ये बड़ा दिलचस्प, दिलचस्प क्वेश्चन है, खुद करके देखना एक बार, नहीं तो मैं खुद करवाऊंगा ही। चलो भाई, सेशन कैसा लगा कमेंट जरूर कर देना। Thank you very much, जय हिंद। अपना ख्याल रखो, अच्छे से पढ़ाई करो, मजेदार पढ़ाई करो, कमेंट जरूर करो। Thank you.